हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है समग्र बैच में। मैं जगदीश चंद्र जांगिड़ आपका स्वागत करता हूं 11th geography fundamentals of the physical geography के चैप्टर नंबर टू में। अध्याय दो में पृथ्वी की उत्पत्ति और विकास के बारे में बातचीत की गई दोस्तों। और आपको मैं बताना चाहूंगा सबसे महत्वपूर्ण यह ncert है आपके पास में। यहां से डायरेक्ट इनडायरेक्टली, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तरीके से आपके आगामी प्रारंभिक व मुख्य परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं, आने वाले समय में भी पूछे जाएंगे, चाहे वो मुख्य परीक्षा की बात हो, चाहे आपके पास में हो प्रारंभिक परीक्षा की बात। आइए इसको शुरू करते हैं एक बार फिर। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन। मेरा नाम जगदीश चंद्र जांगिड़ है। सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा स्टूडेंट्स को सिविल सर्विस, जुडिशियल सर्विस के लिए मैंने अभी तक मेंटर किया है। आठ से ज़्यादा वर्षों का ओवरऑल अध्ययन अध्यापन का एक्सपीरियंस है। और यहाँ पे geography है, एनवायरनमेंट है और करंट अफेयर जैसे सब्जेक्ट्स में मैं आपको मेंटरशिप देने वाला हूँ हिंदी और इंग्लिश दोनों विषयों के अंतर्गत। आप हमारा पीडब्ल्यू का आधिकारिक चैनल जो है Jagdish underscore Jangid one two three, इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके माध्यम से डे टू डे पे होने वाली सारी गतिविधियां आपको ज्ञात रहेगी। आप यहाँ पे डिस्कशन चैनल के थ्रू अपने डाउट्स भी पूछ पाएंगे। Moving forward you can go ahead with the J J sir PW for the UPSC. दोस्तों <clears throat> आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे OnlyIAS हिन्दी माध्यम के चैनल पे पिछले वीक हमने चैप्टर नंबर वन कंप्लीट किया था। And I must say that आपने इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे से किया था। भूगोल एक विषय, एक अनुशासन के रूप में, जहां पे हमने भूगोल के क्षेत्र को, भूगोल क्या है, क्यों है और किस तरीके से हर विज्ञान के क्षेत्र के साथ में इसका कहीं न कहीं एक ओवरलैप, एक कहीं न कहीं इंटरसेक्शन देखा जा सकता है, उसके बारे में हमने जाना था। चैप्टर वन को आपका बहुत सारा स्नेह मिला, बहुत सारा प्यार मिला और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने जो है बहुत ही अच्छे से उसको सराहा। सबसे पहले मैं बहुत ही कृतज्ञता जाहिर करना चाहूँगा इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से जो तमाम विद्यार्थीगणों ने यहाँ पे आ, अपना कहीं न कहीं एक वंदन कह दूँ, कहीं न कहीं एक रेस्पेक्ट जो है इस प्लेटफॉर्म और मेंटर्स के लिए जाहिर की है। I must tell you that आप सभी के द्वारा जो एक ऊर्जा देखने को मिलेगी, है ना, वही ऊर्जा कहीं न कहीं प्रतिबिंबित होगी, कहीं न कहीं उसका एक रिफ्लेक्शन जो है आपको इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से देखने को मिलेगा। और वादा है आपसे और बेहतरीन कंटेंट हर क्लास में होगा। जो पिछली क्लास में आपने कहा था कि सर थोड़ा सा आपके पास में डायग्रामेटिक वे में हो, थोड़ा सा अगर इसको और क्रिएटिव वे में एक्सप्लेनेशन हो, तो आइए आज की क्लास को बहुत ही शानदार तरीके से मेहनत करके बनाया गया है। I hope, आशा रखता हूं कि आप उसको अप्रिशिएट कर पाएंगे और कहीं ना कहीं आत्मसात करेंगे इस क्लास के डिस्कशन को। तो चैप्टर नंबर जो है हमारे पास में टू है। यहाँ पे the origin and the evolution of earth, पृथ्वी की उत्पत्ति व विकास, है ना, ग्यारहवीं की ncert रेफरेंस बुक के लिए है। आप चाहे तो ग्यारहवीं की ncert का ये चैप्टर खोल भी के भी रख सकते हैं जब मैं आपको यहाँ पे विवेचना कर रहा हूँ।
अच्छा, क्या हम खाली ncert ही पढ़ने वाले, मतलब जो यहाँ पे पाँच सात दस पेज का ये चैप्टर है आपके पास में, क्या हम इसमें सिर्फ इसी की बात करेंगे? नहीं सर, यहाँ पे इस ncert के अंदर अगर मैं कहूँ तो कुछ कमी तो नहीं है, बट कुछ बेहतरी करने की कोशिश की गई है। हमने कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट डाले हैं ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन के माध्यम से, ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग उस की टर्म के लिए और बेहतर हो पाए और आप उस चीज को प्रीलिम्स और मेंस के अंदर जो है सटीकता के साथ उत्तर कर पाए दोस्तों। राइट, तो आज का कंसेप्ट गोज विदाउट सेइंग आपके पास में अर्थ की बात करता है, बाकी प्लैनेट्स की बात करता है, हमारे सन सूर्य की बात करता है, कैसे जो है हमारा सौर मंडल बना, कैसे सूर्य बना, किस तरीके से पृथ्वी व अन्य ग्रह व उनके उपग्रह जैसे पृथ्वी का चंद्रमा बना है। यहाँ पे आकाश गंगाओं की बात की जाएगी, यहाँ पे बेसिकली नक्षत्रों की बात की जाएगी, यहाँ बात की जाएगी बिग बैंग थ्योरी की कि ये ब्रह्मांड कैसे बना है। आइए जानते हैं पहला पेज। यहाँ से आप हेडिंग डाल सकते हैं कि सर जो ओरिजिन जो है हमारे अर्थ का, उसको समझने के लिए सबसे पहले अगर हमको पृथ्वी को समझना है तो पृथ्वी कहाँ है? सौरमंडल में है। क्या हमको सौरमंडल को समझना हो गया? यस। तो सौरमंडल कहाँ है सर हमारा? सौरमंडल मतलब सूर्य और सूर्य के चारों तरफ जितने भी ग्रह उसकी परिक्रमा कर रहे हैं उन पूरे सिस्टम को कहीं ना कहीं हम सौरमंडल, सोलार सिस्टम कहते हैं। इस परिकल्पना को I guess हमने सिक्स्थ ncert चैप्टर नंबर वन से ही सीख रखा है। क्या आप एक होमवर्क कर सकते हैं छोटा सा? इस क्लास को आगे बढ़ने से पहले छठी क्लास का चैप्टर नंबर एक geography का जरूर पढ़िएगा। I guess आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, अगर नहीं भी पढ़ा है तो आपको यहाँ पे उस क्लास के सारे पॉइंटर्स वापस दिए जाएंगे, आप टोटली निश्चिंत रह करके ये क्लास कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर यहाँ पे यूनिवर्स कैसे बना, ब्रह्मांड कैसे बना और उस ब्रह्मांड के अंतर्गत बेसिकली किस तरीके से जो है ये स्टार्स, ये जो तारे हैं वो बने। तो क्या पता है आपको हमारा सूर्य यह भी बेसिकली एक तारा है, it is also a star. पृथ्वी जिस सोलार सिस्टम के अंदर, जिस सौर मंडल के अंतर्गत है, उस सौर मंडल का जो तारा है वह है हमारा सूर्य, जो कि सबसे केंद्र में है, और बाकी सारे ग्रह व अन्य उपग्रह जो हैं वह कहीं न कहीं इसी सोलार सिस्टम के अंतर्गत, सौर मंडल के अंतर्गत सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। यह चीज हमको याद होनी चाहिए। तो ये कैसे बनता है, इसकी हम अगर अवधारणा जानने की कोशिश करें तो पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में कहा जाता है कि नेबुलर परिकल्पना है। नेबुलास क्या होता है, जिनको हिंदी में लिखा जा सकता है निहारिका। क्या लिखा जा सकता है, है ना, शुद्ध हिंदी में इसको लिखा जाएगा निहारिका। <coughs> ये क्या है आपके पास में? ये सर अंतरिक्ष में, स्पेस में गैसेस और धूल के जो बादल होते हैं आपके पास में, गैस एंड डस्ट क्लाउड्स, बहुत सारी मात्रा में, ज्यादा मात्रा में आपके पास में कई सारी गैसेस, कई सारे डस्ट पार्टिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं और उस गैस के, उस गैस के और धूल के कणों के बादल को बेसिकली कहीं ना कहीं नेबुला कहा जाता है। अब इस गैस और धूल के कणों से होगा क्या, कैसे ब्रह्मांड और तारों की उत्पत्ति होने वाली है सर आपके पास में? तो यहां पे यह किसी तर्क के लिए की गई एक धारणा है कि सर आपके पास में पहले जर्मन दार्शनिक फिलोसोफर हुआ करते थे इमैनुअल कांट, उन्होंने सबसे पहले बेसिकली फर्स्ट टाइम यह नेबुलर परिकल्पना आपके पास में दी थी, है ना। और फिर अंततः बेसिकली जो है 1976 में हमारे एक लाप्लास करके एक और बेसिकली मैथमेटिशियन थे, उन्होंने जो है कहीं ना कहीं इसमें कुछ और बिंदु जो हैं जोड़ के उसको संशोधित किया था, उसे एडिट किया था। इन्होंने बताया था कि ग्रहों का निर्माण, सारे प्लैनेट्स का निर्माण जो है, है ना, वो युवा सूर्य से जुड़े पदार्थों के बादल से हुआ है आपके पास में, कि हर स्टार जो है वो कैसे बना है, वह एक नेबुला से बना है, है ना। कि कहीं नेबुलाज में बहुत सारी गैसेस थी, बहुत सारे आपके डस्ट पार्टिकल्स थे, धूल के कण थे, उनके कहीं ना कहीं जुड़ जाने से, एक्रिशन हो जाने से, उनके अंदर बेसिकली जो है आपके पास में गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है बड़ा सा विशाल सा एक तारा बनता है, और बाकी जो बची कुछ जो गैस पार्टिकल्स है वह घूमते रहते हैं इसी सूर्य के, इसी स्टार के चारों तरफ। वह धीरे धीरे एक्रिशन के माध्यम से, जुड़ाव के माध्यम से, गुरुत्वाकर्षण के माध्यम से वह डिस्क शेप के अंदर, एक डिस्क के आकार के अंतर्गत बेसिकली जो है इस केंद्र के, इस सूर्य के चारों तरफ घूमना शुरू कर देते हैं दोस्तों, ठीक है ना। और इन्हीं घूमते हुए कणों के कारण आगे जाकर के बाकी के क्या है आपके प्लैनेट्स, बाकी के आपके प्लैनेट्स और अन्य जो है खगोलीय पिंड जो है उनका निर्माण होता है। क्या हम इस चीज को समझ सकते हैं? Yes sir. फिर आपके पास में वर्ष 1900 के अंदर चैम्बरलिन और मॉल्टन के द्वारा भी यह तर्क दिया गया कि सर ये जो हमारा सूर्य है ये तो समझ में आया कि सर ये कहीं न कहीं यहाँ पे ये नेब्यूला जो है, ये निहारिका जो है, है ना, इस धूल के कणों के अंदर बेसिकली जो हाइड्रोजन और हीलियम थी, है ना, इसके द्वारा कहीं न कहीं सूर्य बन गया। पर मेरे को ये बात बताओ, बाकी के जो है आपके पास में अन्य जो ग्रह है वह कैसे बने? अन्य ग्रह जो है, है ना, सूर्य के चारों तरफ, उनका निर्माण कैसे हुआ आपके पास में? तो यहाँ पे वर्ष 1900 के आसपास में चैम्बरलिन और मॉल्टन ने एक नया सिद्धांत दिया। उन्होंने कहा वॉन्डरिंग स्टार थ्योरी, भटकते हुए तारे का सिद्धांत। कि सर हमारा जो सूर्य है ना, उस सूर्य के आसपास से एक और बड़ा सा तारा निकला, एक और बड़ा सा सूर्य निकल रहा आपके पास में, ठीक है ना। तो एक भटकता हुआ तारा हमारे सौरमंडल के सूर्य के पास में से गुजरता है। अच्छा ये मेरे को बताओ, कोई भी दो भारी वस्तुएँ अगर आपके पास में संपर्क में आएगी तो क्या होगा? इनफैक्ट कोई भी दो वस्तुएँ संपर्क में आएगी तो क्या हुआ? पृथ्वी का, प्रकृति का, इवन यूनिवर्स का एक नियम है ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण, राइट। वह कहीं ना कहीं हल्की वस्तु जो है वह भारी वस्तु की तरफ क्या हो जाएगी, आकर्षित हो गए। यस और नो, आकर्षित होती है। कहीं ना कहीं हम यहाँ पे ज्वार और पाटा, है ना, हम कहते हैं ना आपके पास में कि सर ज्वार पाटा आता है, टाइड्स आते हैं, हाई टाइड लो टाइड आता है, वो भी किसके कारण आता है कि सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आता है, है ना। कि पृथ्वी के सागर और महासागरों का जल जो है वो कहीं अभी वर्तमान स्तर से कुछ स्तर पे बढ़ जाता है और फिर वापस जैसे ही वो गुरुत्वाकर्षण बल कम होता है तो वो वापस अपनी ओरिजिनल अवस्था में आ जाता है। क्या हमें ये पता है हाई टाइड लो टाइड ज्वार पाटा के बारे में हमने पढ़ा। मतलब गुरुत्वाकर्षण के कारण जो भारी खगोलीय पिंड हैं वह हल्की वस्तुओं को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं। यस और नो? कर सकते हैं। तो सोचिए सर, सूर्य के पास से अगर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा एक तारा होता हुआ निकलता है इस दिशा के अंदर, वो क्या करेगा? सूर्य के अंदर जो गैसेस हैं, जो डस्ट हैं, जो मटेरियल हैं, वे पदार्थ हैं, क्या उसको अपनी तरफ आकर्षित करेगा? क्या अपनी तरफ आकर्षित करेगा? बिल्कुल करेगा, बिल्कुल करेगा। करेगा या नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। अतएव यहाँ पे इस भटकते हुए तारे या वॉन्डरिंग स्टार के द्वारा क्या किया गया आपके पास में कि सौर सतह से, सूर्य की सतह से सामग्री का सिगार के आकार में विस्तार कर दिया गया। एक सिगार, सिगार पता है आपने? सिगार आपने कभी बेसिकली बीड़ी, सिगरेट, सिगार वगैरह देखी होगी कहीं हिंदी मूवीज के अंदर। तो सर सिगार शेप के अंदर जो है, जैसे ही यह तारा इस सूर्य के पास से निकला, इसका कुछ पदार्थ जो सतह के ऊपर था वह बाहर आ जाता है, एक सिगार शेप में आ जाता है बाहर कहीं ना कहीं, है ना। और फिर ये तारा तो बेसिकली अपने पथ पे चल रहा था, आगे चला गया। पर अब हुआ क्या कि सर इस सूर्य से कहीं ना कहीं इसका जो पदार्थ है, इसका जो मटेरियल है, इसका जो डस्ट है, गैसेस हैं, वो कहीं क्या हुआ, इस सिगार के आकार में सूर्य से बाहर आ गई, बाहर आ गई आपके पास में, है ना। और ये पदार्थ सूर्य के चारों तरफ घूमने लग जाता है। तत्पश्चात यही पदार्थ जो है इस सूर्य के चारों तरफ बेसिकली क्या है, निश्चित कक्षा के अंदर घूमने लग जाता है आपके पास में, ठीक है ना। धीरे धीरे यह जो घूमता हुआ, आ, आ, जो पदार्थ है वह ग्रहों में संघनित हो जाता है। मतलब ये जो डस्ट पार्टिकल्स है वह जुड़ते जुड़ते छोटे, फिर छोटे, फिर बड़े, फिर और भी बड़े, बड़े बड़े बेसिकली क्या बना देता है, प्लैनेट्स के रूप में, प्लैनेट्स के रूप में यह कहीं ना कहीं संघनित होने लग जाता है, कंडेंस होने लग जाता है। एक अणु से दूसरा जुड़ा, दूसरे से तीसरा, छोटे पदार्थों से बड़े पदार्थ बने, बड़े से और बड़े बने। पहले बना प्लैनेटेसिमल्स, ग्रहाणु, जिनसे जुड़ने से कई करोड़ों ग्रहाणुओं के जुड़ने से बड़े बड़े ग्रह बने। राइट और wrong? Right sir, right. So तर्क यह है कि बाद में सर जेम्स जीन्स और सर हेरोल्ड जेफरी ने भी इसका समर्थन किया, जो उस वक्त के बहुत ही बड़े भूगोलवेत्ता और वैज्ञानिकों में से मशहूर थे। सो हमारी 20वीं शताब्दी, जो बीत चुकी शताब्दी, उसके शुरुआत में, उसके उत्तरार्ध में यहाँ चैम्बरलिन और मॉल्टन के द्वारा दिए गए इन सिद्धांतों को आपको बहुत बेहतरीन तरीके से पता होना चाहिए। इनको कहीं ना कहीं बाइनरी स्टार थ्योरी या इनको कहीं ना कहीं वॉन्डरिंग स्टार थ्योरी, है ना, इसके नाम से भी जाना जा सकता है, है ना। भटकता हुआ तारे का सिद्धांत। सर एक भटकता हुआ तारा आया, सूर्य से मटेरियल बाहर निकाला, सिगार शेप में वो घूमने लगा, धीरे धीरे वो एक्रीशन होता रहा, उसके अंदर सामग्री धीरे धीरे ग्रहों के रूप में संघनित होगी। जैसे एक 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 जल की बूंद मिलके बहुत ही बड़ा जलाशय बना सकती है, राइट, राइट और रॉन्ग? बिल्कुल बना सकती है आपके पास में। वैसे ही आपके पास में इन गैस के कई छोटे छोटे अणु मिलकर के बेसिकली एक बड़ा पिंड, फिर एक बड़ा पिंड, एक बड़ा साइज में, फिर एक ग्रहों के साइज का भी बेसिकली कुछ ना कुछ प्लैनेट्स बना सकती हैं। यस, तो यह एक अवधारणा है। अवधारणा का क्या मतलब हुआ, परिकल्पना का क्या मतलब हुआ, ऐसा हुआ होगा, अनटिल एंड अनलेस इनके खिलाफ कोई बेहतर अवधारणा नहीं आ जाती, तब तक जितने ज्यादा बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने इनका समर्थन किया है उसी अवधारणा को सत्य माना जाता है। तो आज भी कहीं न कहीं जब हम ग्रहों की उत्पत्ति, पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में पढ़ते हैं तो ये वॉन्डरिंग स्टार थ्योरी आती है। तो हमें कहीं न कहीं बेसिकली ये पता रखना है कि जब भी आपके पास में हम कहते हैं कि सर स्टार्स कैसे बने, हमारे तारे कैसे बने, हमारा सन कैसे बना, तो सर हम कहेंगे कि सर यह कहीं न कहीं नेबुला, कहीं न कहीं आपके पास में निहारिकाओं के द्वारा जो कि गैसेस और डस्ट का, जो कि गैस और धूल के कणों का बादल था, इसके अंदर कंडेंसेशन एक्रीशन से बना है, ठीक है ना। तो सर सन कैसे बना वो समझ में आ गया। फिर सर प्लैनेट्स कैसे बने, तो आप कहते हैं कि सर ये जो बाकी के प्लैनेट्स हैं वह कहीं ना कहीं आपके पास में वॉन्डरिंग स्टार थ्योरी से बने। क्या है आपके पास में कि सर एक वॉन्डरिंग स्टार जो था आपके पास में, वह आपके पास में आता है, है ना, बाइनरी स्टार कह सकते हो, है ना, भटकता तारा। तो यह बेसिकली हमारे इस सूर्य के पास से निकला और इससे कहीं ना कहीं किसी मास का इजेक्शन होता है, कुछ पदार्थ जो है वो निकल जाता है सिगार शेप में, और वही मास, वही पदार्थ, वही कहीं ना कहीं आपके पास में सूर्य के चारों तरफ गोल गोल डिस्क शेप में घूमने लगता है और ग्रहों का रूप ले लेता है। तो अभी आधुनिक सिद्धांत कैसे, आधुनिक सिद्धांत कैसे, क्या हम आधुनिक सिद्धांत में मात्र तारों के बनने की बात करेंगे, मात्र ग्रहों के बनने की बात करेंगे? नहीं सर, आधुनिकता में बेसिकली देखा जाए तो गत 125 वर्षों में, 125 वर्ष में क्यों कहता हूं या 120 वर्ष में क्यों कहता हूं दोस्तों, क्योंकि सवा सौ साल में विज्ञान वाकई कई गुना जो है ग्रोथ कर चुका है। और अब हमारे पास में स्पेस रेस के बाद में सैटेलाइट्स है, हमारे पास में टेलीस्कोप है, जेम्स वेब टेलीस्कोप जैसे टेलीस्कोप है, हमारे पास में बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है इंडस्ट्रियलाइज्ड या कह दो या फिर साइंटिफिकली बेसिकली कह दो, इतने एडवांसमेंट हो चुके हैं कि हम मात्र हमारे सौरमंडल नहीं अपितु दूसरी आकाश गंगाओं गैलेक्सीज का भी बेसिकली जो है अध्ययन कर रहे हैं उसी ज्ञान और विज्ञान के माध्यम से। आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। आधुनिक सिद्धांत में हम सिर्फ किसी प्लेनेट, किसी ग्रह की समस्या की बजाय पूर्ण ब्रह्मांड की उत्पत्ति की समस्याओं पर ध्यान देते हैं। तो यह है मॉडर्न बात कि सर आपके पास में आपका स्टडी मैटर छोटा नहीं होना चाहिए, आपका स्टडी मैटर बहुत ही वास्ट है आपके पास में। तो इन्होंने ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में बात की, इन्होंने तारों के गठन की बात की और इन्होंने ग्रहों के निर्माण की बेसिकली यहाँ पे बात की। सो ओवरऑल हम तो बात करना चाह रहे हैं पृथ्वी की, पर ये कह रहे हैं सर पृथ्वी को समझने से पहले समझो सोलार सिस्टम, सौर मंडल को, तारा कैसे बना, हमारा सूर्य कैसे बना, और सूर्य को समझने से पहले समझो कि पूरा ब्रह्मांड ही कैसे बना। तो अब हम खाली एक स्टार और बाकी प्लैनेट्स की बात नहीं कर रहे, हम पूरे यूनिवर्स को समझने की कोशिश कर रहे हैं आधुनिक सिद्धांत मॉडर्न थ्योरीज के अंतर्गत दोस्तों। अब मॉडर्न थ्योरीज जो है वो शुरुआत होती है आपके पास में यूनिवर्स की एक अवधारणा जिसको हम लोग कहते हैं बिग बैंग थ्योरी। क्या नाम दिया जाता है इसको? बिग बैंग थ्योरी। और बिग बैंग थ्योरी में हुआ क्या था दोस्तों आपके पास में कि ब्रह्मांड की विस्तार की परिकल्पना है आपके पास में, एक्सेलरेटेड एक्सपेंशन ऑफ यूनिवर्स हुआ है आपके पास में। वर्ष 1920 के अंदर यहां पे आपके पास में एडविन हबल करके एक वैज्ञानिक हुआ करते थे। इन वैज्ञानिक ने बेसिकली कहा कि ब्रह्मांड जो है वह विस्तारित हो रहा है, वह लगातार फैल रहा है और आकाशगंगाओं के मध्य बीच का जो रिक्त स्थान स्पेस है वह और बढ़ता जा रहा है आपके पास में। तो समय बीतने के साथ साथ आकाशगंगाएं और दूर दूर चली जाती हैं आपके पास में और आकाश गंगाओं के बीच की दूरी बढ़ती है। अतएव यूनिवर्स जो है, ब्रह्मांड जो है वह भी बढ़ता जा रहा है। अब आप कहेंगे आकाश गंगाएं क्या है? जैसे पृथ्वी कहाँ है? सौर मंडल में है। सौर मंडल के केंद्र में सूर्य है, सूर्य हमारे सौर मंडल का तारा है। ऐसे कई बिलियंस, अरबों और करोड़ों की मात्रा के अंदर अगर मैं स्टार्स को, ऐसे कई सूर्यों को इकट्ठा कर दूं, ऐसे कई सोलार सिस्टम्स को इकट्ठा करता हूं, तो बनती हैं आकाश गंगाएं। इनको English में लिखा जाता है गैलेक्सीज। हमारी आकाश गंगा कौन सी है? हमारी आकाश गंगा को हम कहीं न कहीं आपके पास में मिल्की वे गैलेक्सी कहा जाता है। क्या कहा जाता है आपके पास में? मिल्की वे गैलेक्सी, ठीक है। अच्छा, इस गैलेक्सी को बेसिकली हम बेसिकली ये कह सकते हैं कि सर ये ऐसी गैलेक्सी है जहां पे हमारा तारा, हमारा सूर्य, जिसकी हम पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं और जिसके सूर्य के प्रकाश से हमारी पूरी पृथ्वी के ऊपर जो है लाइफ फोर्स सस्टेनिंग है दोस्तों आज की तारीख में, राइट। सो ये कह रहे हैं कि ऐसी कई आकाश गंगाएं हैं और पहले ये आकाश गंगाएं नजदीक थी, धीरे धीरे जैसे जैसे स्पेस के अंदर हम टाइम में आगे बढ़ रहे हैं, हम समय में आगे जा रहे हैं, तो इन आकाश गंगाओं के बीच का दूरी बढ़ रहा है, इनकी बीच की दूरी बढ़ती जा रही है। तो जो एक्सपेंडिंग यूनिवर्स थ्योरी जो है वह दी थी इन्होंने, किन्होंने? बिग बैंग के माध्यम से आपके नाम थे, इनका नाम था एडविन हबल। तो एडविन हबल ने कौन सी थ्योरी दी थी आपके पास में? उन्होंने थ्योरी दी थी आपके पास में ब्रह्मांड के विस्तार की परिकल्पना कि सर ये गैलेक्सीज दूर दूर चली जा रही है, जैसे जैसे मैं समय में आगे बढ़ रहा हूं वैसे वैसे बेसिकली क्या हो रहा है, दो आकाश गंगाओं के माध्यम मध्य स्थान बढ़ता जा रहा है। और इन्होंने कहा कि इसी तरीके से पूरा ब्रह्मांड का विकास हो रहा है, है ना। सभी पदार्थ एक स्थान में अनंत समय पहले की बात की जा रही है कि कई वर्ष पहले अगर मैं समय में भी पीछे चला जाऊं आपके पास में, आज हम ऐसे हैं गैलेक्सी आर अपार्ट है ना, बहुत ही डिस्टेंस में, बहुत ही दूरी पे, पर अगर मैं समय में बहुत पीछे चला जाऊं आपके पास में तो पूरे ब्रह्मांड के बीच में अभी दूरियां हैं तारों में, सितारों में, आकाश गंगाओं में, गैलेक्सीज में, पर पहले कम थी।
और भी कम थी। और एक समय ऐसा रहा होगा कि जब ये पूरा जो ब्रह्मांड, जो यूनिवर्स हमको दिख रहा है, वह एकमात्र बिंदु के अंदर, एक छोटे से बिंदु के अंदर समा गया होगा। अनंत बेसिकली इसका भार, अनंत इसका द्रव्यमान और <coughs> इनफाइनाइटली स्मॉल, अनंत रूप से सूक्ष्म, जिसको आंखों से देखा ना जा सकते हो, इस बिंदु के अंदर बेसिकली जो है, इसको फिर हम कहते हैं एक बिंदु के रूप में पूरा ब्रह्मांड, या इसको सिंगुलैरिटी कहते हैं। आज हम कह सकते हैं ये पृथ्वी है, ये चंद्र है, ये सूर्य है, ये मिल्की वे गैलेक्सी है, वो एंड्रोमेडा गैलेक्सी है, राइट। तो अब सब चीजें जो हैं अलग-अलग हो गई, पर सोचो जब ये सारी चीजें एक ही हुआ करती थी, इस कंसेप्ट को कहा जाता है सिंगुलैरिटी। क्या कहा जाता है? सिंगुलैरिटी, एक वचनता, एकता। मतलब आपके पास में पूरा ब्रह्मांड आपके पास में कहीं ना कहीं क्या था मेरे दोस्तों, the whole, the entire universe was kind of a, kind of a atom. So ये बहुत छोटे आयतन के अंदर बेसिकली जो है इनफाइनाइट टेम्परेचर पे, बहुत ही ज्यादा अनंत तापमान, अनंत दाब, है ना, उसके अंदर बेसिकली पूरा का पूरा कॉम्पैक्ट कर दिया गया हो, है ना, अनंत घनत्व होगा, डेंसिटी भी सुपर होगी इसके आपके पास में, गोज विदाउट सेइंग आपके पास। तो यहां पे जितना इसको कंप्रेस कर सकते थे चारों तरफ से हमने किया, और पूरे के पूरे ब्रह्मांड को बताया जाता है कि यह एक स्मॉल एटम की तरह था जिसमें पूरा ब्रह्मांड समा गया। अब फिर धीरे धीरे इन चीज को बेसिकली प्रेस करने के बाद एक समय ऐसा आएगा ना जब इस चीज में ब्लास्ट होगा, ब्लास्ट होगा, और वहां पे उस ब्लास्ट को बोला गया बिग बैंग। क्या बोला गया दोस्तों? Big bang. और इस बिग बैंग के द्वारा क्या हुआ आपके पास में कि शुरुआत के अंदर अनंत तापमान था, तापमान धीरे धीरे कम होता है, केमिकल रिएक्शंस होने लगती हैं आपके पास में, particles, sub particles, black matter, dark matter जो है आपके पास में, वो धीरे धीरे रिलीज होने लगता है और ब्रह्मांड की उत्पत्ति होती है। कि सर शुरुआत में ब्रह्मांड इस बिग बैंग से शुरू हुआ, धीरे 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 पहले तापमान कम हुआ, गैलेक्सीज बनना शुरू हुई, प्लैनेट्स बनना शुरू हुए, पहले नेबुलास थे, फिर स्टार्स बने, फिर गैलेक्सीज बनी। आज का जो हमें स्पेस यह दिखता है वह पहले कहीं न कहीं इस तरह से दिखता था। आज भी ये स्पेस जो है आगे एक्सपैंड कर रहा है, है ना। जो बिग बैंग हुआ उसके बाद में उसके प्रथम कुछ सेकंड्स तक तो बेसिकली आपके पास में पूरा अनंत तापमान था, फिर इसके बाद में कुछ एटम, सब एटॉमिक पार्टिकल्स बनना शुरू हुए, फिर कई वर्षों के बाद में आपके पास में जो है तारे, निहारिकाएं, गैलेक्सीज ये बनना शुरू हुई आपके पास में। तत्पश्चात जो ब्रह्मांड की जो गैसेस थी, डस्ट थी, वो छटती गई, पारदर्शी माध्यम हुआ। आज हम कहते हैं ना यहाँ से चंद्रमा तक दिख रहा है, क्यों दिख रहा है? कि सर बीच में कोई गैसेस नहीं है, कोई डस्ट नहीं है, कोई धूल के कण नहीं, अगर होते तो क्या हम देख पाते? नहीं सर। और फिर आपके पास में पृथ्वी का निर्माण, पृथ्वी के ऊपर जीवों की उत्पत्ति, वे आज हम और आप इसी जीवन क्रम के साइकिल के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं। सोचो हम सब पहले कहाँ थे?
एक अनंत तापमान, अनंत दाब और अनंत भार के अनंत छोटे सूक्ष्म कण के रूप में थे और इसी कण से पूरे ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। तो अपने आप को कभी कम मत आंकना मेरे बच्चों, कभी कम मत आंकना। आप भी कहीं न कहीं इस ब्रह्मांड की, इस कॉस्मिक एनर्जी का हिस्सा हो। आपको भी यह पहचानना चाहिए कि जो सब में विद्यमान है वह हम में विद्यमान है, वह हम में भी विद्यमान है। इसलिए कहा जाता है सोहम, I am that, right, है ना। So we all are one, exactly singularity theory यहीं पे प्रूफ हो जाती है आपकी। सो, महाविस्फोट बिग बैंग की बात करूं तो एक छोटी गेंद का विस्फोट आपके पास में वर्तमान में लगभग आपके पास में आज से 13.7 वर्ष अरब पहले, अरब वर्ष पहले हुआ था। तो लगभग 13.7 बिलियन, बिलियन ईयर्स पहले बेसिकली हुआ था आपके पास में। और सोचो उस वक्त जो ब्लास्ट हुआ था, उस वक्त जो चीजें फैलने शुरू हुई थी आपके पास में, वो आज भी फैल रही है। सर चीजें कैसे फैलती है? हम सबने दिवाली के अंदर मिट्टी के अंदर कहीं ना कहीं बॉम्ब या पटाखा रख के जरूर फोड़ा होगा, राइट। क्या होता है, आपने कहीं देखने की कोशिश की, हल्का सा बारूद उस बॉम्ब के अंदर था और उसके कारण क्या हुआ, जो मिट्टी का पूरा का पूरा आपने वो ढेला बनाया था वो चारों दिशा के अंदर फैल जाता है, राइट और रॉन्ग? ऐसा ही होता है, यस और नो? ज्वालामुखी फटता है तो क्या होता है, चट्टाने और गैसेस चारों दिशा में फैलना शुरू हो जाती है, एक्सपेंशन, प्रसारण होना शुरू हो जाता है, एक जगह से दूसरी जगह जाना शुरू हो जाती है, राइट। अब सोचिए अंतरिक्ष के अंदर भी यही चीज हुई, बिग बैंग हुआ और चारों तरफ जो है एनर्जी और मास स्पीड से ट्रैवल करना शुरू कर देते, और इतना स्पीड से और इतनी एनर्जी के साथ में वो बैंग हुआ था, वो विस्फोट हुआ था, महाविस्फोट हुआ था कि सर आज से इतने करोड़ों अरबों वर्ष पहले, 17.3 अरब मतलब बिलियंस ऑफ द इयर्स पहले ये जो एक्सपेंड, जो ब्लास्ट हुआ था, उसकी अंदर इतनी एनर्जी, इतनी ऊर्जा निकली कि उससे आज भी गैलेक्सीज जो है वो एक दूसरे से मूव कर रही है दूर तरफ, ठीक है ना। सो आज भी यूनिवर्स एक्सपेंड हो रहा है, फैलता जा रहा है। इनको बेसिकली हम लोग कहते हैं द ग्रेट एक्सपांशन, विशाल विस्तार। और इसी से यूनिवर्स का विकास हुआ है कुछ ऊर्जा पदार्थों के अंदर। तो जो यहां से एनर्जी निकली ना, वही एनर्जी कहीं ना कहीं जो है मैटर के अंदर, है ना, एनर्जी जो है वो धीरे धीरे मैटर के अंदर कन्वर्ट होने लग जाती है। एनर्जी जो है वो मैटर में कन्वर्ट होने लग जाती है, ऊर्जा पदार्थों में रूपांतरण होती है आपके पास में। और धमाके के बाद एक सेकंड के अंशों के भीतर तेजी से विस्तार होता है और एक्सपेंड होकर के धीमा हो जाता है, इसका एक्सपेंसर विस्तार धीमा हो गया। बिग बैंग की घटना के पहले तीन मिनट के भीतर पहले परमाणु का निर्माण हुआ। तो सोचो सर, आज से 13.7 बिलियन वर्ष पहले जो कहीं ना कहीं महाविस्फोट बिग बैंग हुआ था, उसके मात्र तीन मिनट के अंदर अंदर पहला परमाणु फर्स्ट एटम बन के तैयार हो चुका था आपके पास में, राइट। तो बिग बैंग का जो ये इवेंट बताया जाता है ना कि सर यहां से अगर मैं समय की गणना शुरू करूं आपके पास में, सो किस तरीके से यह गति कहीं न कहीं आगे बढ़ी है और कैसे हम इन गैलेक्सीज और प्रेजेंट डे के अंदर बेसिकली पहुँचे हैं, ठीक है ना। सो इस बिग बैंग के माध्यम से ही कहीं न कहीं आपके पास में आज का यूनिवर्स, आज का ब्रह्मांड जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। सो बिग बैंग जो है आपके पास में यहाँ पे लगभग आपके पास में अगर मैं कहूँ सो 8 लाख वर्षों के अंदर तापमान गिर के 4500 केल्विन हो चुका था। डिग्री नहीं है दोस्तों, ये केल्विन है ना। तो सोचो पहले जो अनंत उष्मा निकली थी, इनफाइनाइट हीट जो निकली थी, वो धीरे-धीरे अंतरिक्ष का तापमान कम होने लग जाता है, ठीक है ना, कूलिंग डाउन। अच्छा सोचो जब भी कोई चीज गर्म होती है तो क्या होता है, अणु परमाणु दूर दूर फैल जाते हैं। अच्छा जब कोई चीज ठंडी होगी तो क्या हुआ, अणु परमाणु सेटल होने लगेंगे, एक दूसरे के नजदीक आने लगेंगे, उसका द्रव्यमान, उसका आयतन कहीं न कहीं कम होने लगेगा, उसमें डस्ट पार्टिकल्स हट जाएँगे, उसमें क्लैरिटी होगी, उसमें पारदर्शिता होगी। यस सर, तो परमाणुओं का, पदार्थों का, मटेरियल्स का कहीं न कहीं उद्भव होना शुरू हो जाता है। तो सोचो जो बिग बैंग के 3 मिनट के अंदर अंदर पहला परमाणु बन चुका था, पर अब इस परमाणु से पदार्थ बनने का, मतलब right from the atoms materials बनने का कहीं न कहीं जो है प्रोसेस शुरू होता है 8 लाख वर्षों के पश्चात, और ब्रह्मांड यहाँ पे पारदर्शी होता था। मतलब जो पहले डस्ट और गैसेस जो चारों तरफ फैल रखी थी, धीरे धीरे वह एक्रीट करना शुरू हो जाती है, वह जुड़ना शुरू हो जाती है और ब्रह्मांड में ज्यादा पारदर्शिता मेंटेन होने लग जाती है, ज्यादा पारदर्शिता मेंटेन होने लग जाती है। एक तो सर ये पूरा हेगी फॉगी एक तरीके से अपारदर्शी माध्यम है, है ना। अब जब चीजें जुड़ने लगी तो ज्यादा स्पेस है क्लियर, अब जब ज्यादा जुड़ने लगी ज्यादा स्पेस क्लियर है आपके पास, राइट। सो ये चीज इस तरीके से धीरे धीरे सारी चीजें जो है, जो एटम्स थे वह पदार्थ में संगठित होने लग गए, क्योंकि अंतरिक्ष का, स्पेस का, ब्रह्मांड का तापमान शुरू के 8000 वर्षों के पश्चात 4500 केल्विन तक पहुँच गया, ठंडा होने लगा, ब्रह्मांड पारदर्शी होता जाता है। स्पेस आज इसीलिए आपको जो है इतने प्रकाश वर्ष दूर जो तारे हैं वो टिमटिमाते हुए सही पर रात को नजर आते हैं। कैसे हमारी इन नग्न आँखों से हम उनको देख पाते हैं? कारण यही था कि अंतरिक्ष का तापमान उतना ही बेसिकली ज्यादा होता तो पदार्थ विघटित रहते, परमाणु संगठित ना हो पाते, पदार्थ ना बन पाते और अंतरिक्ष जो है अपारदर्शी रहता है ना, जैसे गैस क्लाउड है, जैसे बादल मंडराए हुए पूरे अंतरिक्ष के अंदर, है ना, वैसा रहता। पर ऐसा तो है नहीं, ठीक है ना। तो ब्रह्मांड का विस्तार जो है कहीं ना कहीं यूनिवर्स के एक्सपेंशन के कारण ही आकाशगंगाओं के बीच के अंदर स्थान में वृद्धि हुई। तो हमारा सूर्य जो है ना वो इस आकाशगंगा में है ना, ऐसे कई तारे मिलकर के ये आकाशगंगा बनाते, कई लाखों करोड़ों तारे मिलकर आकाशगंगाएँ बनाते। जैसे हमारा सूर्य जो है इस आकाशगंगा के अंदर, इस मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर जो बिलियंस ऑफ द स्टार्स है, जो अरबों तारे हैं, उसमें से एक तारा है, एक तारा है।
बस। और उस एक तारे के कई प्लैनेट्स में से, सूर्य में के आसपास कई प्लैनेट, उसमें से एक प्लैनेट पे हम हैं। इस पृथ्वी पे कई जीवों में से एक हम हैं। और उन तमाम जीवों में से जो हमारी प्रजाति है होमोसेपियंस सेपियंस, मनुष्य कह दो, मानव कह दो, उस प्रजाति के लगभग आपके पास में आठ बिलियन लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं इस पृथ्वी के ऊपर रहते हैं और उसमें से आप एक हो। तो सोचिए इस पूरे ब्रह्मांड, इस पूरे सिस्टम, इस पूरी परिकल्पना के सामने आपका और हमारा क्या वर्चस्व है, राइट। तो जो शायद आज मेरा अध्यापन करना या आपका अध्ययन करना मात्र इस यूनिवर्सल टाइम पीरियड के अंदर, इस अंतरिक्ष के कालखंड के अंदर एक श्लेष मात्र भी नहीं है। तो कभी भी जीवन में ईगो मत रख लेना, है ना, कि मैं हूं और ये कर रहा हूं, मैंने ये किया, मैं नहीं हुआ तो मेरा ये हो गया, तो मैं समय को बर्बाद कर देगा, है ना। तो अपने आप को इस ग्रेट स्ट्रक्चर का, है ना, इस ग्रेट सिस्टम का पार्ट बना करके चलो। You are part of this cosmic energy, है ना। इसको कितना क्रिएटिवली और खूबसूरत तरीके से मैनिफेस्ट कर पाओगे, बस उस मेहनत में लग जाओ। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम यहाँ पे द्विआधारी सिद्धांत की बात करते हैं। द्विआधारी सिद्धांत की बात करें दोस्तों, आपके पास में बाइनरी सिस्टम की बात करें तो सूर्य से एक सा सह अस्तित्व जो है आपके पास में इसकी बात करते हैं, है ना। सो यहाँ पे 1950 के आसपास में ऑटो श्मिट करके रशिया के और कार्ल हॉलिस्कर करके जर्मन दो वैज्ञानिक थे। उन्होंने कहा कि सौर सूर्य और जो सौर निहारिकाएं हैं, जो नेबुलास होती हैं, वो उससे घिरा हुआ था, जिससे ज्यादातर हाइड्रोजन और हीलियम के साथ साथ कुछ धूल के कण भी थे। पर उनमें घर्षण होता है, उन कणों से टकराकर डिस्क के शेप में, आकार में, बादल में बच जाते हैं। और ये अभिवृद्धि की प्रक्रिया, एक्रीशन, अभिवृद्धि मतलब कण से कण जुड़ते जाते हैं, है ना, एक ईंट दूसरी ईंट जोड़ी, धीरे धीरे पूरी दीवार बनी, पूरी बिल्डिंग बनी। वैसे ही एक एक कण जो इस नेबुला में पाए जाते थे, इस निहारिका में पाए जाते थे, वह जुड़ते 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 प्लैनेट्स और स्टार्स का निर्माण हुआ। उसी से कहीं न कहीं ग्रहों का निर्माण हुआ और बाहरी जोड़ व संचय द्वारा इसकी वृद्धि होती है, मतलब आउटर लेयर पे यह जुड़ते जाते हैं। अगर मैं इसको देसी भाषा में समझाने की कोशिश करूं मेरे दोस्तों, तो एक तरीके से नेबुला क्या हो सकता है, नेबुला क्या हो सकता है आपके पास में, हाँ, यह एक गैस का और डस्ट का कहीं न कहीं एक क्लाउड है, एक बादल। ये क्या है, एक तरह का बादल। इसको हम लोग हिंदी में लिखते हैं निहारिका। ऑलरेडी मैं लिखा चुका हूं आपको, है ना, निहारिका ऑलरेडी मैं आपको ये लिखा चुका हूं। अब इसके अंदर क्या होगा, बहुत सारी ज्यादा मात्रा में क्या है, हाइड्रोजन और हीलियम। हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जुड़ के ही तो हीलियम बनाते हैं। अब जो हम कहते हैं कि सूर्य से बहुत प्रकाश और उष्मा आती है, इतना तापमान है, इतनी ऊर्जा कहां से आती है सर? ये हाइड्रोजन और हाइड्रोजन इनके बीच में होता है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन। और इस न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन के कारण कहीं ना कहीं ये हाइड्रोजन हीलियम में बदल जाती है। तो वहां फ्यूल क्या है, वहां ईंधन क्या है, सूर्य पे कौन सी ताकत है, हाइड्रोजन।
और उच्च ताप और उच्च दाब की परिस्थितियों में वहाँ पे वैसी परिस्थितियाँ बन जाती हैं कि सर एक साइक्लिक फॉर्मेशन के अंदर, एक चक्रीय गति के साथ साथ में कि सर कहीं ना कहीं वो प्रक्रिया रुक नहीं रही है, है ना, अनंत काल से चली आ रही है, जब तक कि सूर्य के ऊपर यह हाइड्रोजन खत्म नहीं हो जाता, तमाम हाइड्रोजन मिलाकर जुड़ करके हीलियम बनता है। अब हमारे <clears throat> जो कहीं ना कहीं आपके पीरियोडिक टेबल है उसमें सबसे पहला ही हाइड्रोजन ही है, है ना, सबसे पहला ही कहीं ना कहीं आपके पास परमाणु हाइड्रोजन ही है, सबसे सिंपल ही। तो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जुड़ करके हीलियम बन रहे, दो हाइड्रोजन जुड़ करके एक हीलियम बन रहा है। अब हीलियम भी जुड़ता जाता है, धीरे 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 हीलियम हीलियम जुड़ के क्या बना देंगे, कार्बन बना देंगे। क्या बना देंगे, कार्बन बना देंगे, दो हीलियम के अणु जुड़ करके। यस और नो, यस और नो। तो इन सभी चीजों को याद रखना है कि सर जब स्टार होता है, तारा होता है, तो उसमें बहुत सारी गैसेस होती है। सूर्य भी क्या है, सूर्य एक गैस का गुब्बार ही है। इस जो इस नेबुला, इस गैस के बादल में से बना है, इस गैस के बादल में कहीं लोकलाइज बहुत सारी गैसेस इकट्ठी हो गई, उनके अंदर नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया शुरू हो गई और यहाँ पे बन गया हमारा स्टार, हमारा सूर्य। उसमें ऊर्जा आ रही है हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के जुड़ के हीलियम बनाने के कारण। अब सोचिए कितना भी बड़ा स्टार क्यों ना हो, उसके अंदर अरबों अरबों करोड़ों मिलियंस और द बिलियंस ईयर के बाद में यह हाइड्रोजन खत्म तो होगी। कभी तो समय आएगा कि आपकी गाड़ी में भरा हुआ पेट्रोल खत्म होगा, आपकी कार में भरा हुआ डीजल खत्म होगा, एयरप्लेन में भरा हुआ बेसिकली जो फ्यूल खत्म होगा, हाँ या ना, होगा सर। वैसे ही जब इनका हाइड्रोजन और हीलियम खत्म होता है तो क्या होता है कि सर जब तारे का, स्टार का भी एक लाइफ साइकिल होता है, एक जीवन चक्र होता है, वह भी धीरे धीरे बेसिकली जो है खत्म होने के कगार पे आ जाता है। इट ऑल्सो एंड्स, अभी मैं बताऊँगा उसके बारे में भी आके। सो, धीरे धीरे बेसिकली जिस तरीके से सूर्य बना है वैसे ही जो डस्ट के पार्टिकल्स है वह जुड़ते जाते जुड़ते जाते जुड़ते जाते और इसकी बाहरी लेयर के ऊपर बेसिकली एक एक्रीशन होना शुरू हो जाता है, एक्रीशन होना शुरू हो जाता है और नए प्लैनेट्स का निर्माण होना शुरू हो जाता है। सो, इस अभिवृद्धि के कारण, और ये अभिवृद्धि भी कैसे हुई, ये बड़ा भी कैसे हो रहा है आपके पास में, बाहरी जोड़ या संचय के द्वारा कहीं ना कहीं आपके पास में लेयर बाय लेयर यह जुड़ता जा रहा है। आइस जायंट्स हो, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स, अर्थ भी कुछ ऐसे ही बना है दोस्तों आपका। द स्टार फॉर्मेशन, आकाशगंगा में बड़ी संख्या में तारा होता है, ऑलरेडी बता चुका हूं, हर आकाशगंगा जिसको ए के ए है ना, गैलेक्सीज भी कहा जाता है। तो इन्हीं आकाशगंगाओं में क्या होगा, करोड़ों की मात्रा में बेसिकली जो है आपके पास में तारे होंगे, करोड़ों तारे होंगे आपके पास में। और ये जो करोड़ों तारे हैं आपके पास में, हर तारा बेसिकली किसमें बनता है, नेबुला के अंदर बनता है। नेबुला में बहुत बड़े बेसिकली हाइड्रोजन गैसेस का बेसिकली क्या होता है, यह एक बादल होता है। और इस हाइड्रोजन गैस के बादल के अंदर बहुत सारी गैसेस हाइड्रोजन हीलियम मिलके जहाँ पे एक स्टार बना देती है। तो नेबुला क्या है आपके पास में, एक ऐसी जगह जहाँ पे हाइड्रोजन हीलियम जैसी गैसेस और डस्ट के पार्टिकल्स पाए जाते हैं, वहाँ पे तारों का जन्म हो जाता है। इसको क्रेडल्स ऑफ स्टार्स भी कहा जाता है।
इसको तारों का पालना भी कहा जाता है, इसको सूर्य का पालना भी कहा जाता है। हमारा भी सूर्य कहीं न कहीं एक आकाशगंगा के अंदर है और उस आकाशगंगा के किसी नेबुला के अंदर यह बना है। क्या यह याद रखा जा सकता है? जी हाँ। तो यहाँ बढ़ती हुई नेबुलास जो होती हैं आपके पास में, वो गैसों को स्था-, स्थानीयकृत कर देती है, मतलब स्थानीयकृत कुछ गुच्छ हो जाते हैं कि सर जो ये नेबुला है आपके पास में, ये जो नेबुला है ये गैस पिंड है, इसमें कहीं ना कहीं एक जगह पे गैस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा, एक जगह पे गैसेस ज्यादा इकट्ठी हो जाएगी और इकट्ठी होकर के एक स्टार का फॉर्मेशन ले लेगी, है ना, एक स्टार, एक तारा बना देगी। धीरे धीरे इसमें हाइड्रोजन हीलियम है, हाइड्रोजन हीलियम, हाइड्रोजन जुड़ के हीलियम बनती रहेगी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया से, ऊर्जा उष्मा रिलीज करती रहेगी। एक समय आएगा जब इसका हाइड्रोजन हीलियम खत्म होना चाहेगा और वह धीरे धीरे रेड जायंट में, और वापस जब इसका हाइड्रोजन हीलियम खत्म हो गया, हाइड्रोजन खत्म हुआ तो हीलियम बना, हीलियम भी जुड़ के खत्म हो गया तो कार्बन बना। अंततः बेसिकली क्या होगा, इसकी लाइट डिम हो जाएगी, इसका प्रकाश कम हो जाएगा, धीरे धीरे इसमें वापस ब्लास्ट हो जाएगा और जिस गैस और डस्ट पार्टिकल से ये बना था वापस ये नेबुला के रूप में जुड़ जाएगा। वही बात है कि हम किससे बने, इस प्रकृति से बने, पंचभूत से बने, और मरने के पश्चात वापस इस पंचभूत के अंदर ही विलय हो जाते हैं। यस और नो? वैसे ही स्टार्स, अब ये प्रोसेस जो यहाँ पे आपको दिखाई गई है, ये होने में बिलियंस ऑफ द इयर्स लग जाते हैं, लाखों करोड़ों वर्ष इसमें लग जाते हैं। मेन सीक्वेंस स्टार भी हो सकता है आपके पास में। अच्छा, कई बार स्टार जो है वो टूट के सुपरनोवा भी बना सकता है, ब्लैक होल भी बना सकता है, न्यूट्रॉन स्टार भी बना सकता है। वो इसके द्रव्यमान पे, वो इसके प्रकृति पे, इसके अंदर गैसेस की मात्रा पे डिपेंड करता है। वो कहीं और पढ़ेंगे। अभी हम बेसिकली जानने की कोशिश करते हैं कि सर नेबुला में जो ये गुच्छ हो जाते हैं, गैसों का क्लंप बन जाता है, लोकलाइज्ड क्लंप, है ना, और यहाँ पे संघनीय जो है आपके पास में कॉन्सेंट्रेशन जो है सघन गैसीय पिंडों में विकसित हो जाते हैं और जिससे तारों का निर्माण होता है। तो नेबुला के अंदर क्या हुआ आपके पास में, स्थानीयकृत गैसों का गुच्छ बन गया और उस गुच्छों के अंदर बेसिकली क्या हो गया आपके पास में, सघन गैसीय पिंड बन गए। क्या आपके पास में कहीं ना कहीं गैसियस बॉडीज बनना जरूरी होते हैं? तो हमारे स्टार्स क्या है, हमारे सूर्य का कोई सतह है क्या, सूर्य की कोई सरफेस है क्या? No sir, they are gaseous bodies. सूर्य क्या है, एक तरह का गैसियस, एक तरह का बॉडी है। यहाँ पे गैसीय यह पिंड में विकसित हो जाते हैं जिसे तारों का निर्माण होता है। इतना सा याद रखना है हमको, ठीक है। अच्छा, अब हम बेसिकली कहते हैं कि सर पृथ्वी से जो है सूर्य की दूरी कितनी है, पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी कितनी है, पृथ्वी से आ, आ, अन्य ग्रहों की और तारों की दूरी कितनी है। तो हम कई बार इसको जो है डिस्टेंस को अंतरिक्ष में, आकाश में, स्पेस में डिस्टेंस को, दूरी को कैलकुलेट किया जाता है प्रकाश वर्ष से, लाइट ईयर से। किसे? प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर से। तो इतनी विशाल दूरी पर आकाशगंगाओं को बख्शा जाता है, इन दूरियों का प्रकाश वर्ष में मापा जाता है। तो एक गैलेक्सी से दूसरी गैलेक्सीज कितनी दूर है, तो यह कोई हम मीटर, सेंटीमीटर, इंचेस, किलोमीटर और मील में कैलकुलेट नहीं कर सकते।
इसके लिए आकाश के अंदर बेसिकली, अंतरिक्ष के अंतर्गत बेसिकली जो डिस्टेंस होता है उसको कैलकुलेट करने के लिए हम क्या कैलकुलेट करते हैं दोस्तों? प्रकाश वर्ष। प्रकाश और वर्ष, अब ये वर्ष तो समय है सर, कि सर वर्ष, महीना, सप्ताह, पखवाड़ा, दिन, घंटे, सेकंड, यह सब तो बेसिकली जो है आपके पास में they are somewhere down the line यह बताते हैं आपके पास में टाइम को। पर आप कह रहे हैं कि सर यहां पे ईयर, यहां पे वर्ष, समय को नहीं और दूरी का सूचक है। जी हां, अंतरिक्ष के रूप में कैसे हैं इसको जानते हैं कि प्रकाश जो है, लाइट जो है, वह वर्ष एक वर्ष तो प्रकाश जो है एक वर्ष में जितनी दूरी तय करता है उसको प्रकाश वर्ष कहा जाता है। प्रकाश वर्ष दूरी का माप है, न कि समय का, यह याद रखें सबसे पहला पॉइंट। दूसरा, प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी, मतलब प्रकाश कहां से निकला? फोटोन की फॉर्मेट में। कहां से निकला? सूर्य से निकला। तो सोचो जहां से भी प्रकाश निकल रहा है वो प्रकाश कितनी स्पीड से गतिमान है, बहुत ही गजब सी स्पीड होती है आपके पास में, है ना। उस स्पीड के अंदर बेसिकली वो एक साल में कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर देगा उसको प्रकाश वर्ष कहा जाता है, ठीक है ना। सो प्रकाश की गति कितनी है आपके पास में, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लगभग आपके पास में <clears throat> लाख, लगभग 30 लाख किलोमीटर पर सेकंड्स के आसपास में। या और प्रकाश वर्ष बेसिकली किसको कहा जाता है आपके पास में 9.4 मल्टीप्लाइड बाय द 10 12, है ना, 10 रेज टू 12। तो ये इतनी स्पीड से बेसिकली जो है इसको प्रकाश वर्ष कहा जाता है आपका। और सूर्य और पृथ्वी के बीच की औसत दूरी लगभग जो है आपके पास में इतने किलोमीटर्स की है, है ना। इसको बेसिकली एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट एयू भी कहा जाता है, है ना। कि सर सन और अर्थ के बीच के डिस्टेंस को एयू कहा जाता है। प्रकाश वर्ष के संदर्भ में लगभग सूर्य से जो प्रकाश निकला, प्रकाश की गति से चलता हुआ 8 मिनट और 8.3 मिनट में पृथ्वी तक पहुंच जाता है। तो यहां पे अगर मैं कहूं लाइट ईयर्स के अंतर्गत अगर मैं कहूं आपको, तो अर्थ से अप्रोक्सीमेटली सूर्य से प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचता है 8.3 मिनट में, है ना। अच्छा, हमारे जो सबसे नेबरिंग स्टार कौन सा है, मतलब मिल्की वे गैलेक्सी में एक तो हमारा सूर्य है सबसे नजदीक स्टार, सूर्य के बाद में भी तो कोई स्टार होगा सबसे नजदीक, कोई और सौरमंडल होगा, वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। क्या है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। तो क्लोजेस्ट नेबरिंग स्टार जो है वहां तक जाने के लिए 4.3 लाइट ईयर है, मतलब हमारी आकाशगंगा में ही हमारे पड़ोसी तारे तक प्रॉक्सिमा सेंचुरी तक जाने के लिए प्रकाश की गति से हमें 4.3 वर्षों तक गतिमान करना रहेगा, ट्रैवल करना रहेगा, तब जाकर के हम पहुंचेंगे वहां। यह पॉइंट भी आपको याद होना चाहिए। तत्पश्चात आपको पता होना चाहिए कई नक्षत्रों को, तारामंडल्स को भी आपने बेसिकली देखा होगा, है ना। आपको पता होना चाहिए कि एक उत्तरी तारा, ध्रुव तारा, जिसको हम नॉर्थ स्टार, जिसको हम पोलेरिस भी कहते हैं, है ना। अब नॉर्थ स्टार कितना दूर है तुम्हें पता है? नॉर्थ स्टार तक जाने के लिए तुमको 320 प्रकाश वर्ष बेसिकली ट्रैवल करना होगा, मतलब 320 सालों तक प्रकाश की गति से चलते रहोगे तब जाकर के तुम इस पोलेरिस, तब जाकर के तुम इस आ, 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 नॉर्थ स्टार, इस ध्रुव तारे तक पहुंच पाओगे, राइट।
एक और एग्जांपल ले लो प्रकाश वर्ष के लिए कि सर मिल्की वे गैलेक्सी है सर हमारी, ये हमारी गैलेक्सी है, हमारा सूर्य कहीं इस गैलेक्सी के अंदर यहाँ बाहर है, ठीक है ना। इस गैलेक्सी के केंद्र तक पहुँचने के लिए हमको छब्बीस हजार प्रकाश वर्ष चलना पड़ेगा। कितना? छब्बीस हजार प्रकाश वर्ष की दूरी है हमारे सूर्य की गैलेक्सी के केंद्र से, मिल्की वे गैलेक्सी के केंद्र से। मतलब इसी गैलेक्सी में ही तो है हमारा सोलार सिस्टम, इसी मिल्की वे गैलेक्सी, इसी आकाशगंगा में हमारा सौर मंडल है। इस सौर मंडल से, इस पृथ्वी से अगर मैं आकाशगंगा मिल्की वे गैलेक्सी के केंद्र में जाना चाहूँ तो केंद्र तक जाने के लिए छब्बीस हजार वर्षों तक सूर्य के प्रकाश की स्पीड से, प्रकाश की स्पीड से मेरे को ट्रैवल करना होगा। और यहाँ पे एक और कंपैरिजन देखो, दो पॉइंट पांच मिलियन, एक मिलियन का मतलब होता है दस लाख, एक मिलियन मतलब दस लाख होता है। सो दो पॉइंट पांच मिलियन का क्या मतलब कि आपके पास में लगभग आपके पास में पच्चीस लाख प्रकाश वर्ष दूर है एंड्रोमेडा। एंड्रोमेडा क्या है? ये हमारी गैलेक्सी है और एक और गैलेक्सी है, है ना। हमारी गैलेक्सी का क्या नाम है आपके पास में? मिल्की वे गैलेक्सी। इस गैलेक्सी के सबसे नजदीक दूसरी गैलेक्सी कौन सी है? उसका नाम है एंड्रोमेडा गैलेक्सी। क्या नाम है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी। अब वहाँ हमारी गैलेक्सी से उस गैलेक्सी तक जाने के लिए हमको लगभग पच्चीस लाख वर्ष तक, कितने दोस्तों? पच्चीस लाख वर्षों तक प्रकाश की गति से ट्रैवल करना होगा। और ये तो खाली दो गैलेक्सीज की बात कर रहे हैं, ऐसी अनंत गैलेक्सीज, ऐसी अनंत गैलेक्सीज है पृथ्वी पूरे ब्रह्मांड में। अब सोचिए तेरह पॉइंट चार बिलियन प्रकाश वर्ष चलना होगा, तेरह पॉइंट चार अरब प्रकाश वर्ष चलना होगा हमको from one of the oldest galaxies, जो हमें पृथ्वी से, हमने जो गैलेक्सी ऑब्जर्व की है कि सर ये सबसे पुरानी गैलेक्सी है जी एन जेड इलेवन। गैलेक्सी का नाम क्या है? जी एन जेड इलेवन। यह एक आकाशगंगा है, यह एक गैलेक्सी है जिसको हम आज की तारीख में अपने विज्ञान के नॉलेज पे मानते हैं कि ये अंतरिक्ष में, यह ब्रह्मांड में सबसे पुरानी गैलेक्सी है। और उस पुरानी गैलेक्सी पे अगर अपन को जाना है ना तो हमको प्रकाश की स्पीड से चलना होगा और तेरह पॉइंट चार अरब वर्षों के बाद में हम वहाँ पहुँचेंगे। तो जो ब्रह्मांड, तुम्हारी क्यूरियोसिटी, तुम्हारी कहीं न कहीं जो एक जानने की जो ललक है, उसका कहीं न कहीं बिंदु आया, उसका कहीं न कहीं एक लिमिट आया, हाँ आया होगा, I hope आया होगा इस कंपैरिजन के बाद में। तो सूर्य से निकला हुआ प्रकाश, ओहो कहाँ गया हमारा डाउट, यहाँ पे सूर्य से निकला हुआ प्रकाश, प्रकाश किस वेग से कहीं न कहीं आठ पॉइंट तीन मिनट में पृथ्वी तक पहुँचता है। और जो ये दूरी है, इस दूरी को वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। क्या कहते हैं? वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं, एयू। क्या कहते हैं? एयू कहते हैं। अच्छा, ये तो बात कर दी हमने सूर्य से पृथ्वी के बीच का डिस्टेंस कितना है कि वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है। वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट खगोलीय इकाई इसको कहा जाता है।
पृथ्वी से चंद्रमा के बीच में, अर्थ से चंद्रमा के बीच में जो है बेसिकली के सर अगर प्रकाश की स्पीड से ट्रेवल करूं तो जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा उसको ल्यूनार डिस्टेंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ल्यूनार डिस्टेंस कहा जाता है, है ना। और यही प्रकाश की स्पीड से अगर मैं चलता रहूं एक वर्ष तक, जितनी मैं प्रकाश दूरी तय करेगा, इस पूरे डिस्टेंस को बेसिकली कहा जाएगा प्रकाश वर्ष। क्या अब आप कंपैरिजन ड्रॉ कर पा रहे हैं? तो यह डिस्टेंस का ध्यातव्य देता है, ना कि समय का, ठीक है, दूरी का ध्यातव्य देता है, राइट। तो यहां पे आपके पास में शुरुआत में जो हाइड्रोजन गैस के और डस्ट के कंडेंसेशन, संघनन से, है ना, नेबुलाज में, निहारिकाओं में जो संघनन हुआ हाइड्रोजन का, उससे जो गैसीय पिंड बने उससे बनता है हमारा मेन फेज स्टार। अब उसके कोर में हाइड्रोजन हाइड्रोजन गैस जुड़ती रहती है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती रहती है। उस संलयन, उस जुड़ाव, उस फ्यूजन के कारण हीलियम बनता रहता है। तो अब धीरे धीरे जो यहाँ पे ऊर्जा निकल रही थी, अब हीलियम की मात्रा ज्यादा बढ़ गई, तो यहाँ पे क्या होगा आपके पास में स्टार फैलने लग जाता है, स्टार में कहीं ना कहीं आयतन में बड़ा बढ़ोतरी हो जाती है। अब हाइड्रोजन तो खत्म हो रही है और हीलियम बढ़ रहा है, तो स्टार की साइज बढ़ती जाती है। एक समय ऐसा आएगा कि सर हाइड्रोजन पूरी खत्म हो जाएगी, मात्र हीलियम बच जाएगी, स्टार की साइज बड़ी हो जाएगी और स्टार ब्लास्ट हो जाएगा, बूम अगेन। और बूम होने के बाद में, कोलैप्स होने के बाद में या तो ये वापस ऐसी डस्ट नेबुला की फॉर्मेट में आ जाएगा, या यहां पे यह कहीं ना कहीं व्हाइट ड्वार्फ बन जाएगा। व्हाइट ड्वार्फ का क्या मतलब, जितनी गैसेस थी हाइड्रोजन हीलियम सब भगा दी, अब खाली मात्र कुछ हाइड्रोजन बची हैं और वो लगातार जल रही हैं और खत्म हो जाएगा एक बाद में ये। इसका भी एक लाइफ साइकिल होता है, इसका भी एक लाइफ साइकिल होता है, ठीक है ना, अलग अलग, दैट इज डिपेंडिंग अपॉन आपके पास में स्मॉल स्टार कौन सा है, लार्ज स्टार कौन सा है, कितना आयतन है इनका, उसके आधार पे सुपरनोवा, ब्लैक होल में भी ये कन्वर्ट हो सकता है। तो ग्रहों का निर्माण कैसे हुआ, इसके बारे में कुछ विवेचना हमने आपके सामने रखने की कोशिश की है, इसको समझिए कि सर ग्रहों के विकास का क्या क्या चरण है। कि जो स्टार्स हैं वह एक निहारिकाओं के भीतर गैस का एक स्थानीय गांठ है, यह समझ में आ गया कि localised lump of the gases in a nebula. यहां पे आपके पास में निहारिकाओं में, नेबुलाज में, गैस के बादलों के अंदर एक स्थानीय लेवल पे गैस के पिंड बन जाएं, उससे बेसिकली तारे बन गए, हाइड्रोजन और हीलियम इकट्ठी हो गई बहुत ज्यादा, ठीक है सर। और इन गांठों में, इन लंप्स में गुरुत्वाकर्षण बल के कारण एक कोर का निर्माण हो गया। गैसीय पिंड जो बने उसके अंदर कहीं ना कहीं एक कोर का निर्माण हो गया आपके पास में, केंद्र का निर्माण हो गया आपके पास में, और गैस और धूल के विशाल घूर्णन के कारण यहां पे एक डिस्क का निर्माण हो जाता है। मतलब ज्यादा से ज्यादा गैसेस तो यहां पे स्टार के अंदर आ गई, तारे के अंदर आ गई, बाकी जो बची थी गैस और डस्ट वो इसके चारों तरफ डिस्क के शेप में, एक डिस्क के शेप में घूमने लग जाती है और गैस के बादलों का संघनन हो जाता है। तो ये जो बाकी जो गैसेस घूम रही है ना बची हुई, नेबुला में जो बची हुई गैसेस जो घूम रही हैं वह क्या करेगी आपके पास में कंडेंस होने लग जाएगी, इस सूर्य के, इस स्टार के चारों तरफ घूमने लग जाएगी और गोल वस्तुओं में विकसित होने लग जाएगी। वो राउंड पार्टिकल्स में कहीं ना कहीं तब्दील हो जाती है, क्योंकि एक्रीशन होगा, संघनन होगा, चीजें जुड़ेगी और जुड़ते जुड़ते एक एक चीजें एक चीज से जुड़ के बड़ी चीज बनेगी और गोल वस्तुओं का निर्माण होगा। और छोटे गोलाकार विकास संजनन की प्रक्रिया द्वारा वस्तुओं का ग्रहाणुओं में परिवर्तन हो जाता है। मतलब ये डस्ट पार्टिकल्स, गैस पार्टिकल जोड़ते जोड़ते प्लेनेटेसिमल्स बनाते हैं, जिसको ग्रह अणु कहते हैं। वह अणु, वह छोटे छोटे लोकलाइज्ड कहीं कहीं आपके पास में प्लेनेटेसिमल्स, जिनसे प्लैनेट्स का निर्माण हुआ है आपके पास में। और इन ग्रहाणुओं को बड़ी संख्या में छोटे पिंड होते हैं ना, छोटे छोटे से पिंड होंगे आपके पास में, ठीक है। और यहां पे बड़ी संख्या में इन छोटे ग्रहाणुओं के मिलने से कहीं न कहीं आपके पास में बड़े पिंड बनते हैं, बड़े आपके पास में जो हैं एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स बनते हैं, जिनको हम लोग प्लैनेट्स, एस्टेरॉइड्स कई नाम दे सकते हैं आपके पास में, राइट। सो आपको ये चीज सारी समझ में आनी चाहिए कि किस तरीके से आपके पास में गैसेस और डस्ट के नेबुलास से सूर्य का डिस्क का निर्माण हुआ, डिस्क के अंदर गैसेस का प्लेनेटेसिमल्स और प्लैनेट्स के अंतर्गत निर्माण हुआ, ग्रहाणु और ग्रह बने, ग्रह धीरे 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 पूरी तरीके से एक सौर सिस्टम के अंतर्गत हमको देखने को मिलते हैं सर। ठीक है, अब समझ में आ गया कि सर हमारी पृथ्वी कैसे बनी है, ग्रह कैसे बने, सर ये उपग्रह कैसे बने होंगे, उपग्रह कैसे बने होंगे? तो सर वही परिकल्पना है कि जैसे सर सूर्य से कुछ पदार्थ अलग होकर के प्लैनेट्स बने होंगे। याद करो सिगार शेप थ्योरी पढ़ी थी ना अभी अपन ने, वैसे ही वॉन्डरिंग स्टार थ्योरी के जैसे एक और थ्योरी दी जाती है, है ना, कि सर उपग्रह कैसे बने। उपग्रह मतलब जो इस पृथ्वी ग्रह के बेसिकली कहीं ना कहीं चक्र लगा रहे हो, जैसे चंद्रमा हमारा उपग्रह है, moon is our, moon is our satellite. तो सर यहां पे उपग्रह कैसे बनाए? तो पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है, चांद है। अठारह सौ अड़तीस में जॉर्ज डार्विन ने कहा कि पृथ्वी और चांद ने एक ही तेजी से घूमने वाले पिंड का निर्माण किया। शुरू में मतलब पृथ्वी जो है, चंद्रमा जो है, पहले एक ही हुआ करते थे, एक ही थे, सूर्य के चारों तरफ घूम रहे थे ये। पर फिर क्या हुआ आपके पास में कि यहां पे पूरा द्रव्यमान एक गूंगी गूंगी घंटी के आकार का पिंड बन गया, अंततः यह टूट गया। सामान्य मान्यता यह है कि चंद्रमा का निर्माण एक विशालकाय प्रभाव या बिग स्प्लैट का परिणाम है। बिग स्प्लैट मतलब क्या होता है आपके पास में, सपोज आपके पास में एक बहुत ही बड़ा सा यहां पे मिट्टी का ढेला है, उसको मैं बहुत ही जोर से एक झटका मारूं और उसमें से कुछ भाग मिट्टी का अलग हो जाए, स्प्लैट प्रभाव।
इंपैक्ट वहां पे लेके आना। तो यहां पे पृथ्वी का जो निर्माण होता है उसके पश्चात एक पिंड का पृथ्वी से टकराव होता है और पिंड का आकार लगभग मंगल ग्रह के आकार के दो एक से तीन गुना के करीब था आपके पास में, और पृथ्वी के एक बड़े हिस्से का अंतरिक्ष में विस्फोट कर दिया जाता है कि सर जब दो चीजें टकराई तो एक चीज अलग हो गई, एक चीज अलग हो गई पृथ्वी से। और इस विस्फोटिक सामग्री का हिस्सा पृथ्वी की कक्षा में, पृथ्वी के ऑर्बिट में आज भी घूम रहा है। और पहले तो वो बेसिकली गैस और डस्ट और कहीं न कहीं पिंडों के रूप में घूम रहा था, अब वो सारी चीजें जुड़ के बन गया है हमारा चंद्रमा। कि सर पृथ्वी से आकर के मंगल ग्रह के एक से तीन गुना आकार का कहीं न कहीं कोई एस्टेरॉइड प्लैनेट्स आकर के टकराया, खगोलीय पिंड टकराया, उसके टकराव के कारण पृथ्वी के ही द्रव्यमान का कुछ हिस्सा उठ करके उठ करके अणुओं के रूप में, परमाणुओं के रूप में, डस्ट के रूप में पृथ्वी की कक्षा का बेसिकली जो है घूमने लग गया। वह कालांतर में करोड़ों वर्षों के अंदर वो जुड़ करके एक चंद्रमा का शेप ले लेता है और वह पृथ्वी के चारों तरफ एक निश्चित कक्षा में परिक्रमा करना शुरू कर देता है। मतलब जो हमारी प्रोटो अर्थ थी, जो हमारी शुरुआती पृथ्वी थी, उससे थिया नाम के थिया नाम के खगोलीय पिंड के टकराव के कारण, इंपैक्ट के कारण, स्प्लैट के कारण कहीं न कहीं पृथ्वी और चंद्रमा का निर्माण हुआ, है ना। तो यहां पे मार्स के साइज का एक ऑब्जेक्ट जो था वो हमारी प्रोटो अर्थ से, वो हमारी नई पृथ्वी से टकराया था करोड़ों वर्ष पहले। और यहां पे उसके पश्चात क्या हुआ कि ऑर्बिट के अंदर कई सारा जो मटेरियल है वो इसके टकराव के बाद में जो डेब्रीज थी, जो धूल मिट्टी कण जो थे, वो उछले हवा के अंदर और पृथ्वी के चारों तरफ पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण एक निश्चित कक्षा में गति करने लगे। और वही डेब्रिस, वही कण, वही कहीं न कहीं आपके पास में मटेरियल जुड़ करके चंद्रमा बन जाता है। द डेब्रिस कूल डाउन और creating the earth moon system, और एक पृथ्वी और चंद्रमा का एक नया तंत्र, एक नया सिस्टम शुरू हो जाता है। यह याद रही। तो क्या हमको यहां तक आते आते मैं कुछ चीजें कैलकुलेट करता हूं, क्या हमने यूनिवर्स कैसे बना वो समझा, ब्रह्मांड कैसे बना, ब्रह्मांड में आकाश गंगा कैसे बनी, आकाश गंगा कैसे बनी वो समझा हमने, उनमें कैसे आज भी एक्सपेंशन चल रहा है। फिर उसके बाद में हमने ये भी समझा कि हमारी आकाश गंगा कौन सी है, हमारा सौर मंडल कौन सा है, सूर्य उसका तारा है हमारा। तो यहां पे हमने स्टार्स कैसे बने नेबुलास के अंदर, निहारिकाओं में, वो समझा। और फिर हमने ग्रहों का भी समझा कि सर ग्रहों का निर्माण कैसे हुआ होगा आपके पास में। फिर हमने ये भी समझा कि ग्रहों के उपग्रह कैसे बने होंगे, ग्रहों के उपग्रह कैसे बने होंगे। तो यही चीज को तो समझाने की कोशिश कर रहा है यह चैप्टर।
हम्बल से, सिंपल से शब्दों के अंदर, है ना दोस्तों। अब ये जो हमारी पृथ्वी बन चुकी है, ये जो हमारी अर्थ बन चुकी है, इस अर्थ का शुरुआत में तो ये बेसिकली जो, क्योंकि यह भी सूर्य के जैसे हाइड्रोजन, हीलियम व अन्य गैसेस के पार्टिकल्स के एक्रीशन से बनी है। यस सर, शुरुआत में यह भी रहने लायक नहीं रही होगी सर, इतना अनंत तापमान, अनहैबिटेबल प्लेस हुआ करता था, रहने लायक नहीं था। फिर धीरे धीरे यह ठंडी होने लगती है, अर्थ कूल डाउन होती है, इसकी डीगैसिंग होती है, जो विषाक्त गैसेस थे वह कहीं न कहीं अंतरिक्ष में वापस छोड़ दिए जाते हैं और इसका धीरे धीरे एक वातावरण, वायुमंडल का निर्माण होता है, जलवाष्प, वर्षा होती है और एक प्रॉपर लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर बनता है और उसके थ्रू बायोस्फीयर का निर्माण होता है, जंतु जगत का निर्माण होता है और आज लाइफ सस्टेन कर पा रही पृथ्वी पे। तो पृथ्वी पे जीवन का विकास कैसे हुआ? प्रारंभ में पृथ्वी जो है बंजर, पथरीली और एक गर्म वस्तु थी आपके पास में। हाइड्रोजन और हीलियम का जो एक पतला आवरण इस पृथ्वी के चारों तरफ हुआ करता था, क्योंकि वह इसी सूर्य के नेबुला के आसपास में से ही बेसिकली सारे ग्रह बने, पृथ्वी भी उसी से बनी थी, हाइड्रोजन हीलियम था। तो सर चीजें सस्टेनिंग नहीं थी पृथ्वी के आसपास में। पृथ्वी पूरी तरीके से इतनी अनंत गर्म थी कि सर यहां पे कोई सतह जो थी वह क्या नहीं थी आपके पास में, क्लियर आपके पास में ठोस सतह नहीं थी। फिर जैसे यहां पे ठोस सतह लिथोस्फीयर, जिसको हम भूपर्पटी कहते हैं, जिसपे आज हमारे महासागर और महा <clears throat> द्वीप है, तो उसका निर्माण कैसे हुआ? कि सर प्रारंभिक अवस्था में पृथ्वी जो थी अस्थिर थी, अनस्टेबल थी आपके पास में। तो सोचो धीरे धीरे कूल हो रही और फिर थिया, थिया नाम का कोई एस्ट्रोलॉजिकल ऑब्जेक्ट आकर के खगोलीय पिंड पृथ्वी से टकरा जाता है मंगल की साइज का, फिर वापस पृथ्वी हीट डाउन हो गई होगी, गर्म हो गई होगी, फिर कई एस्टेरॉइड आके टकराए होंगे। तो पृथ्वी शुरुआत में अस्थिर रही बहुत ज्यादा, है ना, जीवन संभव नहीं था। फिर घनत्व में धीरे धीरे वृद्धि होती है, क्योंकि पृथ्वी जैसे जैसे ठंडी होती है, ठंडी होती है तो गैसेस हटने लगती हैं, ठोस चीजों का निर्माण होने लगता है, आंतरिक तापमान में यह वृद्धि होती है, घनत्व के आधार पर आंतरिक सामग्री का पृथक्करण होता है। आपको पता होना चाहिए कि जब भी आपने देखा होगा कि जो भारी वस्तुएं हैं वो नीचे चली जाती हैं, हल्की वस्तुएं हैं वो सतह पर रह जाती हैं, पानी में ऐसा ही होता है, राइट। तो जब ये पृथ्वी पूरा शुरुआत में आपके पास में एक गर्म आग का गोला हुआ करती थी, मॉल्टन रॉक्स हुआ करती थी, जब पृथ्वी कूल होना शुरू हुई तो भारी चीजें पृथ्वी के केंद्र में चली गई। अब सतह पे क्या बचा? सतह पे, क्रस्ट पे, भूपर्पटी पे हल्की चीजें बची। धीरे धीरे वो हल्की चीजें सॉलिडिफाई होना, ठंडी होना शुरू हो गई, ठोस अवस्था में आना शुरू हो गई आपके पास में। तो लोहे जैसी भारी चीजें पृथ्वी के केंद्र में चली गई आपके पास में, डूब गई, और हल्की चीजें सतह की ओर चली आई, वो ठंडा होना शुरू हुई और आकार में जमना शुरू हुई, संघनित होना शुरू हुई और बाहर का विकास पपड़ी के रूप में होने लगा। तो अर्थ के बाहर एक कहीं न कहीं एक पपड़ी, एक कहीं न कहीं लिथोस्फीयर का स्थल मंडल का निर्माण हुआ। और इसी के आधार पर हम कहते हैं कि सर हमारा कहीं न कहीं क्रस्ट है, फिर मेंटल है, आउटर कोर है और इनर कोर है ना। ऐसे पृथ्वी की अलग अलग परतों का निर्माण हुआ, क्योंकि पृथ्वी का कूलिंग चल रहा था, पृथ्वी का तापमान कम हो रहा था, वह धीरे धीरे गैसियस और लिक्विड अवस्था से ठोस अवस्था की तरफ जा रही थी आपके पास में। तो चंद्रमा के निर्माण के दौरान विशाल इंपैक्ट, जैसे जो बिग स्प्लैट कहा था ना अभी अपन ने कि थिया टकराया था, इसके कारण पृथ्वी वापस गर्म हो गई थी। तो ये धीरे धीरे जो कूल हो रही थी ना, थिया के टकराने के कारण पृथ्वी वापस गर्म हो गई थी आपके पास में। और पृथ्वी पर और पृथ्वी अलग के कारण पृथ्वी की और अधिक गर्म होने के कारण पृथ्वी बनने वाली सामग्री अलग अलग परतों के अंदर अलग हो गई, तो वापस हीट हो गई, तो पृथ्वी वापस गर्म हो गई। तो गर्म होने के कारण और धीरे धीरे जो है डिफ्लेक्शन होना शुरू हो गया, गर्म होने से पिघलेगी चीजें, पिघलने से द्रव्य अवस्था में हो गई, और द्रव्य अवस्था में क्या होता है, भारी चीजें केंद्र में, हल्की चीजें बाहर, बाहर, सबसे हल्की चीजें सबसे बाहर। तो इसी के आधार पर पृथ्वी का जो है क्रस्ट, मेंटल और कोर बना। कोर में सबसे भारी, मेंटल में कम भारी, और क्रस्ट पे, भूपर्पटी पे, बाहर के लिथोस्फीयर स्थलमंडल पे सबसे हल्की वस्तुओं का जमा होना शुरू हुआ। तत्पश्चात पृथ्वी के अंदर क्या थी, शुरुआत में हमने कहा ना कि सर शुरुआत में तो मात्र हाइड्रोजन और हीलियम गैसेस हुआ करती थी। धीरे धीरे एटमॉस्फेयर में क्या हुआ कि सर सॉलिडिफिकेशन हुआ, पृथ्वी के अंदर के अंदर से जो जलवाष्प बाहर आने लगी, CO2 वगैरह जो है यहाँ पे मेंटेन होने लगी, ग्रीन हाउस इफेक्ट शुरू हुआ, अमोनिया का रिसाव बाहर हुआ। तो ये डीगैसिंग और कूलिंग के कारण कि पृथ्वी आज का एटमॉस्फेयर कैसे बना। आज जो हम कहते हैं sir nitrogen, oxygen, ozone, hydrogen, जलवाष्प वगैरह सब है हमारे पास, CO2 वगैरह, तो यह कैसे बना। वर्तमान वातावरण का विकास कई चरणों में हुआ। आज जैसा हमको दिखता है वैसा हमेशा से पृथ्वी का वातावरण नहीं था, वायुमंडल नहीं था। आदिम वातावरण का यहां पे कहीं ना कहीं क्षय, नुकसान होना। आदिम मतलब क्या हो गया, जो प्रीमॉर्डियल अर्थ थी, जो इनिशियल वे में जो अर्थ का एटमॉस्फेयर था, क्या था कि पूरी पृथ्वी के चारों तरफ हाइड्रोजन और हीलियम की गैस की परत थी। क्या बताया, क्योंकि नेबुला गैस डस्ट के पार्टिकल्स में थी ही हाइड्रोजन हीलियम, और क्या चीज होगी वहां पे, और अब उसका कहीं ना कहीं नुकसान, उसका हटना जरूरी था, और फिर गर्म पृथ्वी के आंतरिक भाग में वातावरण के विकास में योगदान दिया। तो यहां पे कहीं की जो इंटरनल भाग था ना आपके पास में, हमने बताया ना कि सर भारी वस्तुएं अंदर चली गई, हल्की वस्तुएं बाहर आ गई, गैसेस ज्वालामुखी से बाहर आना शुरू हुई। तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रियाओं के माध्यम से सजीव जगत द्वारा वातावरण की संरचना में संशोधन हुआ, है ना, कि जैसे जैसे पेड़ पौधे आए, जीव जंतु आए, और यहाँ पे जलवाष्प आने लगी आपके पास में धीरे धीरे, तो सौर हवाओं के परिणाम स्वरूप पृथ्वी ने प्रारंभिक वातावरण हाइड्रोजन और हीलियम को खो दिया। हम कहते हैं सर ये हाइड्रोजन हीलियम कैसे गए, क्योंकि सर जो हमारा सूर्य है, सूर्य से लगातार कई सारे बेसिकली जो हैं सौर पार्टिकल, सोलार फ्लेयर्स, सोलार स्टॉर्म्स आते रहते हैं, और हमारी पृथ्वी तो उसके सामने इतनी सी है। तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड भी हम अगर बात करते कुछ भी हो, है ना, कुछ भी हो ये, पर इसके सामने बेसिकली सोलार फील्ड के सामने नहीं टिक पाया। तो शुरुआत के जो हाइड्रोजन और हीलियम जो थे ना, इस सोलार विंड्स के साथ में कहीं ना कहीं पृथ्वी से हटके चले गए। और उसके पश्चात उसके पश्चात जो धीरे धीरे जो डी गैसिंग हुई, गैसेज आई पृथ्वी के अंदर से, जलवाष्प बनने लगी, जीवन सस्टेन होने लगा, जल प्रकाश संश्लेषण होने लगा, ऑक्सीजन और CO2 का एक मेंटेनेंस हुआ, और यहां पे धीरे धीरे जो है हाइड्रोजन हीलियम हटके आज का नवीन एटमॉस्फेयर जो है वह बन के तैयार हुआ। सो पृथ्वी का ठंडा होना बहुत ही इंपॉर्टेंट था आपके पास में, गैसों और जलवाष्प का आंतरिक ठोस पृथ्वी से छोड़ा गया आपके पास में, इसको डीगैसिंग कहते हैं, है ना। कि पृथ्वी के अंदर जो जलवाष्प थी वो कैसे बाहर आई? वोल्केनो के साथ ही तो आई, ज्वालामुखी के साथ ही तो बाहर आई। शुरुआती गैसेस कहां से आई? हाइड्रोजन हीलियम जो चारों तरफ था वो तो चला गया। फिर वातावरण में बाकी गैसेस कहां से आई? पृथ्वी के अंदर से आई। किस तरीके से, किस प्रक्रिया से आई? इस ज्वालामुखी वोल्केनो की प्रोसेस से आई, ठीक है ना, कि पृथ्वी के अंदर से भूगर्भ से ज्वालामुखी बाहर आया तो सारी की सारी जलवाष्प कह दूं, सारे के सारे बेसिकली गैसेस कह दूं, वो इसी माध्यम से आए होंगे आपके पास में। और इन्हीं डी गैसिंग, डी गैस, गैस मतलब गैस का पृथ्वी के अंदर होना, डी गैसिंग मतलब पृथ्वी के अंदर से गैस बाहर आ गई और उसके वातावरण में, वायुमंडल में चारों तरफ वह बेसिकली मेंटेन हो गई और यहां पे वर्तमान वातावरण का विकास हुआ। तो आज का विकास जो भी हो रहा है वातावरण का, वो कैसे हुआ होगा? डीगैसिंग, पृथ्वी के कूलिंग और डीगैसिंग से हुआ। तो याद रखेंगे, पृथ्वी के ठंडे होने के कारण और पृथ्वी की डीगैसिंग के कारण आज पृथ्वी का ये क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल, बहिर्मंडल बना हुआ है, राइट। तो निरंतर ज्वालामुखी विस्फोट से क्या हुआ? कई जलवाष्प और गैसेस जो हैं वो वायुमंडल में जुड़ती गई और इस जलवाष्प और इन गैसेस के कारण ही तो आज हम सस्टेन कर रहे हैं। जलवाष्प से पानी है, गैसेस के कारण प्राणवायु ऑक्सीजन है, राइट और रॉन्ग। CO2 के कारण कहीं कहीं ग्रीन हाउस इफेक्ट है, हमारा तापमान जो है पृथ्वी का मेंटेन रहता है, यस और नो। तो कितनी इंपॉर्टेंट चीज है ज्वालामुखी, यस इट इज, है ना। तो हमारा पूरा वायुमंडल, इसकी अन्य परतें, क्षोभ, समताप, मध्य, तापमंडल जहां पे आयन और बाह्यमंडल आ जाता है, ये सारी चीजें पृथ्वी के अंदर बाद में डेवलप हुई। अभी हमारे पृथ्वी पे एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन है, लगभग 21% ऑक्सीजन है, फिर आपके पास में आ जाती है 1% से कम है आर्गन और कार्बन डाइऑक्साइड है 0.03% के आसपास, बाकी अन्य ट्रेस गैसेस भी पाई जाती है। तो पृथ्वी जब ठंडी होती है तो यहाँ पे निर्मुक्त जलवाष्प संघनित होती है, तो जो वाटर वेपर निकली वो धीरे धीरे बादलों का रूप लेती है, बादलों में वह संघनित होती है और जलवाष्प जल की बूंदों के रूप में वर्षा के रूप में पृथ्वी पे आती है। वर्षा जल में CO2 का घुलता है, तो बारिश के पानी में जो वातावरण में जो कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा थी, जिसके कारण टेम्परेचर ज्यादा था, वह CO2 बारिश के अंदर घुलती गई और एटमॉस्फेयर से आ गई पृथ्वी के अंदर। कहां पे आ गई? पृथ्वी की सतह के ऊपर आ गई। तो अब वातावरण में CO2 कम हो गई तो तापमान कम होगा, जब तापमान कम होगा तो रहने लायक परिस्थितियां होगी, तो सतह पर गिरने वाला वर्षा जल जो है गड्ढों में एकत्रित करता गया, तो जहां खड्डे थे वहां महासागर बन गए, जहां उच्च भूमि थी वहां महाद्वीप बन गए। इस तरीके से महासागर महाद्वीप बने, वातावरण बना और पूरी पृथ्वी का विकास हुआ। तो आज जो तुमको दिखता है ना, वो कहीं कोई नेबुला, कहीं कोई बेसिकली प्लैनेट्स, कोई गैलेक्सीज का हिस्सा, किस तरीके से यहाँ पे महासागर और महाद्वीप बने हैं, किस तरीके से ज्वालामुखी इसकी एक अनंत भूमिका रही है, किस तरीके से ये जो जीवन जगत जो है वह उद्भव हो पाया है, कैसे बने हैं चांद, कैसे बने हैं तारे, क्या आप कुछ समझ पाए और क्या मैं समझाने में सक्षम रहा? तो जीवन की उत्पत्ति का जो है बेसिकली वो पृथ्वी के चरण, पृथ्वी के विकास का कहीं ना कहीं अंतिम चरण है, जो आज हम देख लेना कि एवोल्यूशन ऑफ द लाइफ. तो बिग बैंग तो 14 बिलियन, 14 अरब वर्ष पहले हुआ था, चौदह अरब वर्षों के पास से पृथ्वी कब बनी? पृथ्वी बनी सर लगभग चार पॉइंट पांच बिलियन ईयर्स अगो। तो चौदह अरब वर्षों पहले बिग बैंग हुआ, महाविस्फोट, और उस महाविस्फोट के भी लगभग जो है आपके पास में कई वर्षों बाद में पृथ्वी बनी। आज से कहा जाता है साढ़े चार अरब वर्ष पहले पृथ्वी बनी थी। और इस साढ़े चार अरब वर्ष की पृथ्वी के अंदर भी अगर देखा जाए तो सबसे पहले तीन पॉइंट आठ अरब वर्ष पहले प्रोकैरियोट, मतलब <clears throat> सिंपल जो एनिमल्स है वो बने, फिर कहीं न कहीं यूकैरियोट्स बने दो अरब वर्षों के आसपास में, और अब मानव जगत जो है वो धीरे धीरे आगे सस्टेन हुआ, मैमल्स है, प्राइमेट्स है, वह आ गया है, राइट। तो जीवन की उत्पत्ति और इसका विकास कैसे हुआ है, ये सारी चीजें हमने समझी हैं। आधुनिक वैज्ञानिक क्या कहते हैं आपके पास में कि जीवन की उत्पत्ति, ओरिजिन ऑफ लाइफ, एक तरह का केमिकल रिएक्शन, कि एक बहुत ही जटिल जो कार्बनिक अणु थे, ऑर्गेनिक मैटर्स थे जो पृथ्वी पे, वह रेस्पॉन्सिबल है अर्थ पे लाइफ के ओरिजिन के लिए। उनमें कहीं न कहीं संयोजन, उनमें कहीं न कहीं कॉम्बिनेशंस हुआ, रिएक्शन हुई और वह होता गया, जिसे निर्जीव पदार्थ जो हैं वो कहीं न कहीं सजीव पदार्थों में रूपांतरित हो गया। I guess Lamarck हैं, डार्विन हैं, उन्होंने इसके बारे में बहुत ही अच्छे सिद्धांत दिए हैं और प्रतिपादित किए। तो अब समझ में आया आपको किस तरीके से आपके पास में निर्जीव केमिकल्स से धीरे धीरे जो है आपके पास में सजीव जो है प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स और कॉम्प्लेक्स लिविंग बींग्स से ह्यूमन बींग्स और इस प्लैनेट्स पे लाइफ सस्टेन होने लगी। तो ओवरऑल आज के लेसन में हमने क्या सीखा, कैसे यूनिवर्स बना, कैसे गैलेक्सीज बनी, कैसे स्टार्स बने, कैसे प्लैनेट्स बने, कैसे सैटेलाइट्स बने। प्लैनेट्स क्या वाकई शुरुआत से ही रहने लायक थे? अगर नहीं तो क्या था? अगर उनके हाइड्रोजन हीलियम हटी तो कैसे हटी? अगर उनके अंदर से जलवाष्प निकली तो किस तरीके से निकली? और कैसे सी ओ टू बारिश के कारण कम हुई, और कैसे वाष्पीकरण और कहीं न कहीं फोटोसिंथेसिस के कारण यहाँ पे गैसेस जो है एक उचित मात्रा के अंदर पृथ्वी के अंदर रहने लगी, राइट। कैसे लाइफ सस्टेन हुई और कैसे निर्जीव वस्तुओं के कार्बनिक मैटर के, ऑर्गेनिक मैटर के संयोग से सजीव जगत का निर्माण हुआ। I hope ये सारी चीजें क्लियर हैं अब आपके पास में। अब दोस्तों कुछ बेसिक सी चीजें हैं मैं आपसे एक बार डिस्कस करना चाहूंगा यहाँ पे। There are <clears throat> very very basic things. और मैंने यहाँ पे जो है पीडीएफ के नोट्स के अंदर, पीडीएफ के नोट्स में कुछ क्वेश्चंस भी दिए हैं, तो आप उस क्वेश्चंस को भी थोड़ा जरूर लगाइएगा घर पे बैठ करके, है ना। दस पंद्रह क्वेश्चंस हैं जो आपकी प्रैक्टिस के लिए दे रहा हूं मैं, right. There are some practice questions on that. चलो, <clears throat> ये क्लास कैसे लगी जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दो। पूरा आपको समझ में आया each and everything? I hope that you understood, है ना, किस तरीके से बिग बैंग से लेकर के अभी में लाइफ तक सारी चीजें हमने समझ में आई। अच्छा, ये हमारा आधिकारिक टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, Jagdish underscore Jangid one two three Telegram channel है पीडब्ल्यू का ऑफिशियल, जहां पे मेरी तमाम क्लासेस का आपको इंफॉर्मेशन मिलेगा, right. You can join J J sir PW UPSC Telegram channel. <clears throat> चलिए, दैट्स इट।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अच्छा, अगली क्लास में हम पढ़ने वाले हैं इलेवेंथ की फंडामेंटल फिजिकल geography का इंटीरियर ऑफ अर्थ, पृथ्वी का आंतरिक अवसंरचना, जिसको हम अर्थक्वेक के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे, राइट। कैसा लगा ये लेसन? कुछ नया सीखा, कुछ नई जानकारी मिली आपको इस सेशन के अंतर्गत? और हाँ, कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे सर नोट्स कैसे बनाए। नोट्स बनाने की मैं आपको एक छोटी सी कला बताना चाहता हूं दोस्तों। While you are making notes, हमेशा नोट्स को बेसिकली जो है आपको 20% पेज को छोड़ करके बाकी 80% एरिया में ही नोट्स बनाना है। और नोट्स बनाते टाइम खाली पॉइंटर्स, पॉइंट्स की फॉर्मेट में नोट्स ऐसे ही बनते हैं, फ्लो चार्ट की फॉर्मेट में बनाना है, क्योंकि किताब तो है, सारी चीजें हैं आपके पास में, अब उसका समराइज्ड वर्जन आपको बनाना है जो आपको समझ में आए। तो इसमें क्या आएगा, इसमें दो चीजें आती हैं, एक जो महत्वपूर्ण है और दूसरा जो आपके पास में फॉरगेटफुल है। जो चीजें आप भूल सकते हो वो जरूर लिखो, जो महत्वपूर्ण है कि सर इसके बिना वो परिभाषा, वो कंसेप्ट गलत हो जाएगा, वह चीजें लिखो, है ना, और फिर उन्हीं को दोहराओ। एक जो आज आपने पढ़ा है उसको सातवें दिन दोहराओ, उसको चौदहवें दिन दोहराओ, उसको बीसवें दिन दोहराओ, हर सात दिन के गैप से जो आज पढ़ रहे हो उसको हर सातवें दिन दोहराओ, और ये जरूर होना चाहिए। और अगर आप यहाँ पे जितने भी घंटे पढ़ाई कर रहे हैं उसमें से अभी एक आदर्श समय होगा कम से कम 20% जो समय है वो रिवीजन को जाना चाहिए। किसको जाना चाहिए? रिवीजन को जाना चाहिए। और मैं बता रहा हूं आपको यहां पे आपकी सफलता के लिए <clears throat> गोल्डन ट्रायंगल, गोल्डन ट्रायंगल क्या होता है, और अगर ये आपको समझ में आ जाए, है ना, golden triangle by J J sir, है ना, ये गोल्डन ट्रायंगल मैं दे रहा हूं, और ये सभी एग्जाम्स के लिए, पीसीएस के लिए होगा, यूपीएससी के लिए, और कोई भी एग्जाम आप लिख लो, इस गोल्डन ट्रायंगल से क्लियर होगा। सबसे पहले कोई भी एग्जाम अगर आप लिख रहे हो तो आपको उसका सिलेबस बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, सिलेबस बहुत अच्छे से पता हो, इसके लिए पीवाईक्यूज होना चाहिए। तो कम से कम पिछले पांच साल के पीवाईक्यूज जो हैं, बोथ प्रीलिम्स और मेंस के, बोथ प्रीलिम्स और मेंस के, उसको अच्छे से एनालाइज कर दो। कई आ, आ, आपके पास में किताबें हैं, वहां से आप कर सकते हैं इसको, है ना, घटना चक्र से कर सकते हैं, अरिहंत की किताबें हैं उससे कर सकते हैं। जस्ट लिखिए कि मैं यूपीएससी लिख रहा हूं, यूपीएससी प्रीलिम्स सॉल्ड पेपर्स किताब है, मंगवा लो, राइट। और ऑनलाइन भी कई सोर्सेज पढ़ें, इवन यूपीएससी की वेबसाइट से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ें, उनको देखो, पता चलेगा अच्छा अर्थ पे कैसे क्वेश्चंस बने, geography पे कैसे क्वेश्चंस बने, हिस्ट्री पे कैसे क्वेश्चंस बने। सिलेबस को पहले डिकोड करो, अगर सिलेबस को डिकोड कर पाए तभी तो हम आगे बढ़ पाएंगे। तत्पश्चात आपके पास में आता है दूसरा पॉइंट, और दूसरा पॉइंट क्या है आपके पास में, न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर हिंदी के विद्यार्थियों के लिए सबसे टफ टास्क है, इसी के लिए हमने हिंदी चैनल पे, पीडब्ल्यू हिंदी चैनल पे, पीडब्ल्यू यूपीएससी हिंदी चैनल पे हमने क्या किया है, पांच बजे डेली डेली न्यूज एनालिसिस लेके आ रहे हैं, जिसमें हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस को अंग्रेजी में नहीं हिंदी में समझाया जाएगा और हिंदी में ही नोट्स दिए जाएंगे। अब दूसरी जगह पे क्या दुविधा रहती है आपको, दुविधा ये रहती है कि सर बोल तो सर हिंदी में रहे हैं पर सारा इंग्लिश में लिखा हुआ है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बोला हुआ समझ में आ गया अब लिखूं कैसे।
और क्योंकि बच्चा देख English में रहा है, सुन हिंदी में रहा है, वो कंफ्यूज रहता है, उसका वो एक दो घंटा वेस्ट चला जाता है। तो वो वेस्ट ना जाए, आप डेली पांच बजे मेरे को ज्वाइन कीजिए न्यूज़पेपर एनालिसिस में। मैं जगदीश चंद्र जांगिड़ आपको इसमें भी मदद करने वाला हूं। मार्क my word, बहुत ही अच्छे तरीके से बच्चों का रेस्पॉन्स रहा है इसी चैनल पे आपको। तीसरा जो है, आपको कहीं ना कहीं NCERTs बहुत ही अच्छे से करनी है। NCERTs में कह दूं, यह आपकी लैंग्वेज को और कॉन्सेप्ट को दोनों को इंप्रूव करेगा, एग्जाम्पल्स को इंप्रूव करेगा, आपको तहजीब देगा, तरीका देगा कि कैसी भाषा होनी चाहिए, कैसे उदाहरण होने चाहिए, कितनी सरलता होनी चाहिए आपकी अभिव्यक्ति के अंदर, <clears throat> राइट। तो छठी से बारहवीं की अगर आप कर सके तो करें, अदरवाइज हमारे समग्र बैच में जो NCERTs दी जा रही है वो जरूर करें। मेरा वादा है आप सबसे, अगर किसी बच्चे ने छठी से बारहवीं की समग्र बैच की NCERTs, previous year paper analysis और इस द हिंदू डेली न्यूज को कंप्लीट किया, अगर इस गोल्डन ट्रायंगल को तुमने कंप्लीट कर दिया ना, तुम्हारी लाइफ का गोल्डन टाइम स्टार्ट हो जाएगा। ये वादा है मेरा। चलिए मिलते हैं अगली क्लास के अंदर, इतनी ही उत्सुकता के साथ में अगले ट्यूसडे को वापस मिलूंगा आपसे। तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों, एक कमेंट करके जरूर बताना, है ना, एक कमेंट करके जरूर बता देना। I will be looking forward कि आपको ये क्लास कैसी लगी। फीडबैक बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, अतएव मैं जानना चाहूंगा, उत्सुक हूं मैं उस चीज के लिए भी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा।